नए कस्टमर्स ढूँढने हो या फिर सेल बढ़ानी हो, जो सबसे असरदार तरीका है, वो है टेलीफोन कॉलिंग। लेकिन इसको करने में अच्छे अच्छे घबराते हैं। पर अगर आपने आयुष्मान खुराना की मूवी ड्रीम गर्ल देखी हो, जिसमें वो एक कॉल सेंटर में काम करते हैं तो आपने देखा होगा कि वो इतने खूबसूरत तरीके से बात करते हैं कि हर सुनने वाला उनसे बार बार बात करना चाहता है। मतलब ज़रूरत केवल उस स्किल को सीखने की है जो एक साधारण कॉल को एक स्मार्ट कॉल बना देती। इस बुक समरी में हम बात करेंगे कि कैसे इस स्किल को सीखकर आप भी बढ़िया काम कर सकते हैं और सक्सेसफुल हो सकते हैं। जिसने कभी Cold Calling किया हो मतलब अनजान लोगों को फोन करके अपना सामान या सर्विस बेचने की कोशिश की हो, वो जानता है कि ये कितना मुश्किल है। बहुत से लोग तो इसके नाम से ही घबराते हैं। ठीक भी है, खुद को भी लगता है कि फोन मिलाकर क्या वही घिसी पिटी बातें फिर से की जाएँ। अगर रोज आपको एक लिस्ट थमा दी जाए कि इतने लोगों को आपको कॉल करना है तो एक हल्की सी हिचक तो हो ही जाती है। हालाँकि वन टू वन बेसिस पर क्लाइंट या होने वाले क्लाइंट को कन्विंस करने का ये आजमाया हुआ तरीका भी है। Art Sobczak की लिखी smart calling, eliminate the fear, failure and rejection from cold calling पर चर्चा करते हुए हम बात करेंगे कि कैसे केवल एक फोन की मदद से सेल बढ़ाई जा सकती है। इसके जरिए हमें ये सीखने में मदद मिलेगी कि किसी अजनबी को किस तरह कॉल करें, उनसे कैसे बातचीत करें और उनको अपना प्रोडक्ट खरीदने के लिए कन्विंस करें। साथ ही ये भी कि किस तरह से उस हिम्मत तोड़ने वाले रिजेक्शन से बचें। जैसा कि आप इस चर्चा के नाम से ही समझ गए होंगे कि इसमें हम बात करेंगे स्मार्ट कॉल मेथड की। ऐसा नहीं है कि इसमें दी गई टैक्टिक्स को इस्तेमाल करके केवल सेल या बिजनेस बढ़ाने में मदद मिलेगी। ये उन सबके लिए है जो फोन पर किसी अजनबी से बात करके उसे कन्विंस करना चाहते हैं, जैसे कि नौकरी तलाशने वाले, किसी सोशल कॉज के लिए फंड रेज करने वाले या कोई भी ऐसा इंसान जो फ्रीलांसिंग करता हो। सबसे ज्यादा तो ये उनके लिए खास है जो टेली मार्केटिंग या टेली कॉलिंग का काम करते हैं। आज के ज़माने में किसी में इतनी पेशेंस नहीं है कि सेल रिप्रेजेंटेटिव की कॉल पर ध्यान दे। ऐसे माहौल में ये एक बहुत बड़ी समस्या है कि अपनी हर एक कॉल को किस तरह स्मार्ट कॉल में बदलें और अपने पॉसिबल कस्टमर को कंफर्म्ड कस्टमर में कन्वर्ट करें। स्मार्ट कॉलिंग की बुक समरी में इस गोल को पाने के लिए step by step method share किया गया है। ये एक कंप्लीट गाइड है जिसमें प्रोस्पेक्ट ढूँढने से लेकर इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने तक बहुत ही सिंपल और इफेक्टिव तरीके बताए गए हैं। इस चर्चा का अहम हिस्सा ये भी है कि क्या, कब और कैसे बोलना है, हम कहाँ पर गलती कर जाते हैं और इसको हम कैसे सही कर सकते हैं।
आइए Cold Calling के डर से छुट्टी पाने का अपना सफ़र शुरू करते हैं। मैं हूँ आरजे रितिका और आप सुन रहे हैं कुकू एफएम। हम बात कर रहे हैं Art Sobczak की लिखी smart calling, eliminate the fear, failure and rejection from cold calling. Kuku FM, सुने जो मन चाहे। Cold calling आखिर है क्या? हम सबका Cold Calling से सामना हो चुका है। कोई भी अनजान फोन करता है और एक टूटी फूटी रटी रटाई स्क्रिप्ट बोलकर आपको कुछ बेचने की कोशिश करता है। कभी उस बंदे के बारे में सोचा है जिसने ये बोरिंग फोन आपको किया? हम बताते हैं आपको। कोई भी लड़का या लड़की है जिसके पास प्रोस्पेक्ट या वुड बी कस्टमर की कोई भी जानकारी नहीं होती है। बस एक के बाद फोन करता जाता है और वही स्क्रिप्ट दोहराता जाता है। Cold Calling का आइडिया ही गलत है। ये कुछ ऐसा हुआ कि आप अक्षय कुमार का इंटरव्यू लेने जा रहे हैं और आप शुरू करते हैं तो अजय जी माफ कीजिएगा, अक्षय जी आप क्या काम करते हैं? ऐसा हो सकता है कभी? लेकिन Cold Calling में यही तो होता है। बिना कुछ जाने समझे किसी को भी फोन मिलाकर उसे कुछ बेचने की कोशिश की जाती है। इसमें सबसे बड़ी भूल ये होती है कि हम इस बात पर ध्यान ही नहीं देते कि ये एक बिजनेस से दूसरे बिजनेस के बीच कम्युनिकेशन नहीं है, ये एक इंसान से एक इंसान के बीच कम्युनिकेशन है। यही तो खासियत होती है कि टेलीफोन prospecting या टेलीकॉलिंग की। टेलीफोन prospecting किसी भी बिजनेस को बढ़ाने का बेहतर तरीका है। आप कई तरह के एडवर्टीजमेंट, वेबसाइट्स, सोशल मीडिया वगैरह आजमा सकते हैं, लेकिन ये सब करने के बाद अगर आप केवल किसी कस्टमर के आने का इंतजार करते हैं तो आपका बिजनेस उतना सक्सेसफुल नहीं हो सकता जितना कि इन सब के साथ टेलीफोन prospecting करने वाला बिजनेस तरक्की करेगा। सेल करना एक वर्ब या क्रिया है। नहीं नहीं, हम आपको ग्रामर नहीं पढ़ा रहे हैं। कहने का मतलब है कि सेल करना एक action है। सेल पाने के लिए आपको action लेना पड़ेगा। बैठकर इंतजार करने से कुछ नहीं होने वाला। अगर आपको लगता है कि ये आदमी मेरे बिजनेस के लिए सही है तो आपको उठकर उससे कांटेक्ट करना होगा, वरना जिंदगी बीत जाएगी इंतजार करते करते। एक स्टडी के मुताबिक ज्यादातर मैनेजर्स और डायरेक्टर्स लोग ये पसंद करते हैं कि सेल्स पीपल उन्हें कॉल करके अपने प्रोडक्ट के बारे में बताएं और टेलीफोन के जरिए किसी को कांटेक्ट करना सबसे आसान, सस्ता और असरदार तरीका है। आपको यकीन नहीं हो रहा तो करके देख लीजिए। बस शर्त इतनी है कि आपको फोन पर बात करने का सही तरीका मालूम होना चाहिए। आइए सबसे पहले टेलीफोन prospecting के कुछ फायदे बताते हैं। पहला, हो सकता है कि आप ऐसे मौके पर कॉल करें जब बायर पहले से ही खरीदने की सोच रहा हो। कभी कभी ये भी होता है कि किसी और ने ग्राउंड तैयार किया हो या आपके प्रोडक्ट में जिस भी कारण से इंटरेस्ट जागा हो और ऐसे में आप कांटेक्ट कर लें तो आपको तुरंत एक सेल मिल जाती है। दूसरा फ़ायदा जो हो सकता है कि कॉल करने से आप अपने प्रोडक्ट में इंटरेस्ट जगा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हर कोई तैयार ही बैठा है आपका प्रोडक्ट या सर्विस खरीदने के लिए। आप सोशल मीडिया पर अपने प्रोडक्ट के बारे में चाहे जितनी अच्छी पोस्ट क्यों ना डालें, कोई उसे पढ़ते ही आपको कांटेक्ट नहीं करने वाला है। लेकिन आपकी एक कायदे की कॉल उनमें इंटरेस्ट जगा सकती है और इसके चांसेस भी बढ़ जाते हैं कि वे आपसे खरीद ही ले। तीसरा फ़ायदा जो आपको मिल सकता है कि भले ही कॉल करते ही आपको इमीडिएट सेल ना मिले, लेकिन आप आगे के लिए एक पॉसिबिलिटी पैदा कर सकते हैं। कुछ तो साफ़ मना कर देंगे, लेकिन आपकी कॉलिंग लिस्ट में से थोड़े बहुत ऐसे लोग ज़रूर होंगे जिन्हें आपका प्रोडक्ट पसंद आएगा या काम का लगे और वो आगे चलकर उसे खरीद भी लें। ऐसे लोगों से अगर आप कांटेक्ट में रहें और फॉलो अप करते रहें तो एक न एक दिन आप सक्सेसफुल ज़रूर होंगे। चौथा, ये कि आप कुछ हो या ना हो, आपको अपनी सेल्स स्किल सुधारने का मौका ज़रूर मिल जाएगा। कॉल तो कोई भी कर सकता है, लेकिन कॉल करके एक अनजान को कन्विंस करने के लिए ढेर सारी प्रैक्टिस चाहिए। तो जितनी बार आप कॉल करते हैं, आप कुछ सीखते हैं और बेहतर होते जाते हैं। prospecting या नए कस्टमर बनाना आसान नहीं है और अगर आप इस स्किल को सीख लेते हैं तो आपकी हमेशा डिमांड रहेगी। सबसे खास बात तो ये है कि ये आप में नया जोश भरेगा। जब आप किसी काम में लगे होते हो और उसके ज़रिए आप अपने गोल के करीब पहुँचते हो तो अपने आप आपकी निराशा दूर हो जाती है। जब जुट जाओ तो कोई रास्ता निकल ही आता है। अच्छा, Cold Calling को लेकर लोगों के दिमाग में इतनी गलत फहमियाँ हैं कि जिन पर आम लोग ही नहीं, सेल से जुड़े लोग भी विश्वास करते हैं। कहा जाता है कि ये एक numbers game है, कॉल करते रहो, जितना ज़्यादा करोगे उतना अच्छा। दूसरी तरफ़ हाँ, आज फ़ोन उठाने क्या फ़र्क पड़ता है? आप उनसे बात करना चाहते हैं, उनका कीमती समय लेना चाहते हैं, तो आखिर वो ऐसा क्यों करें? आपका कस्टमर या जिसे आप अपना प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं, अपने बारे में चिंतित है, अपने लिए, अपने काम के लिए चिंतित है और आपको भी अपने वुड बी कस्टमर के ही बारे में सोचना होगा। यही मेन फ़र्क होता है एक Cold Call और Smart Call में। जब आज फ़ोन उठाने का चलन कम हो गया है, खासकर अगर आप नंबर नहीं पहचानते हैं।
लेकिन पूरी तरह खत्म नहीं हो गया है। अलग अलग इंडस्ट्रीज़ में फ़ोन उठाने का परसेंट फ़र्क है। फिर भी इसकी पहुँच ईमेल या सोशल मीडिया से काफ़ी ज़्यादा है। आपको क्या अभी भी यही लग रहा है कि फ़ोन prospecting काम नहीं करता है? अपने आसपास देखिए, आपको ज़रूर कोई एग्ज़ाम्पल मिल जाएगा जिसने फ़ोन prospecting के ज़रिए अपने आप को खड़ा किया हो। शर्त बस इतनी है कि आप Smart Calling प्रोटोकॉल को अपनाएँ। आपको लग रहा होगा कि ये सब तो ठीक है, ये सब सही भी लग रहा होगा, पर कहीं ना कहीं ये ख्याल भी होगा कि आखिर ये कैसे किया जाए, आप कैसे किसी एक अनजान इंसान को कॉल करें, इसको करने में आप सक्सेसफुल कैसे हो, ना या rejection के डर का सामना कैसे किया जाए। सबसे ज़रूरी बात तो ये है कि आउटडेटेड सेल टेक्निक और Cold Calling से कैसे बचे। अब तक हम कई बार Smart Calling का ज़िक्र कर चुके हैं। आइए समझते हैं कि आखिर ये होता क्या है। इसके तीन स्टेप्स होते हैं। पहला, लोगों और उनकी कंपनी के बारे में जानकारी इकट्ठा करना। दूसरा, उस जानकारी को सही से इस्तेमाल करते हुए इस तरह से बात करना कि आपका प्रोस्पेक्ट या होने वाला ग्राहक कंफर्टेबल हो जाए। इसके बाद तीसरा स्टेप आता है, जिसमें आपका प्रोस्पेक्ट आपसे मिलने को और खरीदने को तैयार हो जाता है। पहले से जानकारी इकट्ठा करने से आप ज़्यादा बायर्स को रीच कर पाते हैं। एक चीज़ को हमेशा ध्यान में रखिए कि ज़्यादातर बायर्स शुरू के 10 से 20 सेकंड ही मौका देते हैं। आपके पास बस इतना ही समय होता है अपने बायर को आगे बात करने के लिए कन्विंस करने का। अगर आप अपने बायर के बारे में कुछ छानबीन करके फिर उनसे बात करते हैं तो वे आपको केवल एक सेल्स वाला बंदा नहीं समझते, उनको लगता है कि आप वाकई उनका फ़ायदा कराना चाहते हैं। इतना कुछ करने के बाद आप भी कॉल करने में कंफर्टेबल महसूस करने लगते हैं और मुश्किल कॉल्स भी आसानी से हैंडल कर लेते हैं। इन सब का नतीजा ये होगा कि आपको बार बार rejection का सामना करना नहीं पड़ता। सबसे अहम बात Smart Calling में आपका एटीट्यूड है। ज़्यादातर लोग अपने बारे में ही सोचते हैं, मैं क्या चाहता हूँ, मुझे अपना टारगेट पूरा करना है, मेरा प्रोडक्ट सबसे अच्छा है और वगैरह वगैरह। लेकिन प्रोस्पेक्टस या जिन लोगों को आप अपना कस्टमर बनाना चाहते हैं उनका भी तो यही माइंडसेट होगा। उनको आपके टारगेट से क्या लेना देना, आपका प्रोडक्ट अच्छा है या बुरा, इससे उन्हें क्या फ़र्क पड़ता है। आप उनसे बात करना चाहते हैं, उनका कीमती समय लेना चाहते हैं, तो आखिर वो ऐसा क्यों करें? आपका कस्टमर या जिसे आप अपना प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं अपने बारे में चिंतित है, अपने लिए, अपने काम के लिए चिंतित है, और आपको भी अपने वुड बी कस्टमर के ही बारे में सोचना होगा। यही मेन फ़र्क होता है एक Cold Call और Smart Call में।
जब आप अपने या अपने टारगेट को दिमाग में रखते हुए कॉल करेंगे तो कोई भी आपको सुनने में इंटरेस्टेड नहीं होगा। जब आप ये सोचकर चलेंगे कि इससे मेरे कस्टमर को क्या फ़ायदा मिल सकता है, तभी आप सक्सेसफुल हो पाएँगे। ये एक बड़ी नेचुरल सी टेंडेंसी है कि सबको खरीदारी करना तो बहुत पसंद है, लेकिन उन्हें ये नहीं पसंद होता कि उन्हें कोई ज़बरदस्ती बेचने की कोशिश करे। लोग अपनी पसंद के हिसाब से खरीदना चाहते हैं, ना कि इसलिए कि आपको लगता है कि उन्हें ये खरीदना चाहिए। जब आप अपने कस्टमर को अपने से पहले रखेंगे तो आप खुद ही सोचने लग जाएँगे कि कैसे आप अपनी कॉलिंग टेक्निक्स को और बेहतर बना सकते हैं और आपको इसके लिए क्या करना होगा। इस प्रोसेस में ये क्लियर होगा कि लोग क्यों आपसे खरीदते हैं या क्यों आपसे खरीदना पसंद करेंगे। दूसरा, आप अपने बायर्स को बिल्कुल साफ शब्दों में बता सकेंगे कि आपसे ये प्रोडक्ट खरीदने में उनका क्या फ़ायदा है। इस एपिसोड का मकसद है पॉसिबल वैल्यू प्रपोजिशन पीवीपी या वो खास शब्द तैयार करना जिनका इस्तेमाल आप वॉइस मेल्स और अपने ओपनिंग स्टेटमेंट में कर सकते हैं। आपको पहले सेंटेंस का सिर्फ एक गोल होता है और वो है अगले में इंटरेस्ट जगाना कि वो आपसे बात करने को तैयार हो जाए और आपको अवॉइड ना करे। यही पीवीपी इस्तेमाल होते हैं अपने प्रोस्पेक्ट की नीड को समझने के लिए, ताकि आप उनको ये कन्विंस कर सकें कि आपका प्रोडक्ट उनकी नीड को कैसे पूरा कर सकता है। सेल्स में एक गलती जो लोग अक्सर कर जाते हैं कि वो तुरंत अपने प्रोडक्ट की बात करने लगते हैं, जिससे कि अगला चिढ़ जाता है। दिक्कत यह है कि लोग सामान नहीं खरीदते हैं, वो उससे होने वाला फायदा देखते हैं और खरीदते हैं। एक बड़ी मशहूर कहावत है कि लोग छेद खरीदते हैं, ड्रिल नहीं। मतलब वो ये देखते हैं कि इस ड्रिल से उनका काम बनेगा या नहीं। जब आप अपनी सेल्स पिच रखते हैं तो आपके फ्यूचर कस्टमर को सामान से ऑब्जेक्शन हो सकता है, लेकिन उनको उससे मिलने वाला रिजल्ट या फायदा पसंद आ सकता है। कोई चीज़ खरीदने में लगता है कि पैसा खर्चा हो रहा है, पर जब हम उससे मिलने वाले रिजल्ट के बारे में सोचते हैं तो हमें लगता है कि हमें रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिल रहा है। प्रोडक्ट्स तो हर कोई बेचता है, उससे मिलने वाला रिजल्ट ही आपको आम से खास बनाता है। अगर रिजल्ट मनचाहा हो तो आदमी ज्यादा खर्चने को भी तैयार हो जाता है। रिजल्ट्स या नतीजों के साथ आदमी जुड़ता है। कहने का मतलब है कि सभी नतीजे एक से नहीं होते, और अगर आप प्रोस्पेक्टिंग या टेलीकॉलिंग में सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो आपको अपने प्रोडक्ट के रिजल्ट को हर कस्टमर, भले ही वो एक इंडिविजुअल हो या कंपनी के मुताबिक पर्सनलाइज करना होगा। अभी तो बस इतना ही देखा है कि आखिर स्मार्ट कॉल है क्या और इससे क्या फायदा मिल सकता है। अगले एपिसोड में हम बात करेंगे पीवीपी कैसे तैयार किए जाते हैं और इनका क्या काम है।
अपने टारगेट कस्टमर को समझिए। कभी सोचा है कि दुनिया में इतने ढेर सारे प्रोडक्ट लॉन्च होते हैं, लेकिन सक्सेसफुल कुछ ही क्यों होते हैं? इसका कारण है कि इसे बनाने वाले या लॉन्च करने वाले अपने आइडिया पर खुद ही इतना खुश हो जाते हैं कि वे भूल जाते हैं कि वो अपने लिए नहीं, बल्कि उसे बेचने के लिए बना रहे हैं। इसी तरह सेल्स वाले भी इसलिए फेल होते हैं कि उन्हें लगता है कि वो जो बेचने निकले हैं, वो बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। वो इस बात पर ध्यान नहीं देते कि उनके खरीदारों को वाकई क्या चाहिए। तो अपने पीवीपी तैयार करने से पहले ये ज़रूरी है कि आप अपने पॉसिबल कस्टमर्स की सोच को समझें। पर ये किया कैसे जाए? इसके लिए सबसे पहले तो ये लिस्ट बनाइए कि कौन से लोग इस फैसले में इन्वॉल्व्ड हैं कि आपका प्रोडक्ट खरीदना है या नहीं। फॉर एग्जाम्पल, ये हो सकता है कि कंपनी के CEO, manager, business owner, HR या शायद उस कंपनी का परचेज ऑफिसर। उसके बाद खुद से कुछ सवाल करके हर आदमी के आगे उसके जवाब लिखिए। इन सवालों के जरिए आप ये जानने की कोशिश कीजिए कि जो प्रोडक्ट या सर्विस आप बेच रहे हैं वो उनके काम का एक अहम हिस्सा है। वो किसी ऑफिस में बैठकर काम करते हैं या किसी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के वर्कर हैं। दूसरे की जगह पर खुद को रख कर देखिए तो आपको उनके सोचने का तरीका समझ में आएगा। इसी से आपको ये भी अंदाजा लगेगा कि उनके लिए क्या जरूरी है और उनसे किस तरह से बात करनी है। एक और बात जो समझना जरूरी हो जाता है वो ये है कि जिस आदमी के पास डिसीजन मेकिंग है उसकी अपनी पर्सनल नीड क्या है। अपनी जॉब का एरिया में काम के अलावा सबकी कुछ खुद के लिए खास नीड्स होती हैं। किसी को अपना वर्कलोड कम करना है, किसी को अपना टारगेट पूरा करके नाम कमाना है। ये जो पर्सनल मोटिवेटिंग फैक्टर्स होते हैं इनको जानना एक सेल्स पर्सन के बहुत काम आता है। पीवीपी क्रिएट करते समय जो दूसरी बात सेल्स पर्सन के लिए जानना फायदेमंद होता है वो है कि जो प्रोडक्ट आप बेच रहे हैं उससे रिलेटेड आपके बायर्स को असल में क्या चाहिए। एक जनरल स्टेटमेंट कह देना कि ये आपके लिए फायदेमंद कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं होगा। आपको ये बताना होगा कि वो किस तरह से उनको फायदा पहुंचाएगा। इसके लिए बैठकर सोचना होगा, अपने आप को कस्टमर की जगह पर रखकर सोचना होगा कि उनका एंड गोल क्या है और आपका प्रोडक्ट उनके इस गोल को पाने में कैसे मदद कर सकता है। अगर ये जानना जरूरी है कि आपका प्रोडक्ट किस तरह से बायर्स की नीड पूरी कर सकता है, तो साथ ही ये भी जानना उतना ही जरूरी है कि आपके प्रोडक्ट से रिलेटेड कौन सी ऐसी चीजें हैं जो आपके बायर को नहीं चाहिए। ये सबको पता है कि आदमी खुशी पाने से ज्यादा परेशानी से बचना ज्यादा पसंद करता है। तो फायदे गिनाने के साथ ही आपके पीवीपी ऐसे होने चाहिए कि आपके प्रोडक्ट को यूज करके वो कैसे और कौन सी परेशानी से बच सकते हैं।
इतना कुछ अगर आपने एनालाइज कर लिया तो आगे आपका काम और आसान होने वाला है। इन सबसे आपको अपने कस्टमर की ज़रूरत और उसकी सोचने के ढंग का और आइडिया लगेगा। इन्हीं पीवीपी को अपने कॉल में इस्तेमाल करके आप एक साधारण कॉल को स्मार्ट कॉल में बदल सकते हैं। अब तक दिमाग में इतना तो आ ही गया होगा कि आखिर ये पीवीपी या पॉसिबल वैल्यू प्रपोजिशंस हैं क्या? साथ ही ये भी कि पॉसिबल का मतलब क्या है। आमतौर पर सेल्स ट्रेनिंग में सिखाया जाता है कि आपको अपने प्रोडक्ट के फ़ायदे बताने हैं, पर इसमें समस्या ये आती है कि हम जो बेनिफिट्स बताते हैं वो असल में केवल उस प्रोडक्ट की डिटेल्स हैं जो ज़रूरी नहीं है कि हर कस्टमर के लिए फ़ायदेमंद हो या उसे उसमें कोई अपनी सिचुएशन के लिए कोई बेनिफिट नज़र आए। कई बार जो चीज़ आज काम की लग रही हो, ज़रूरी नहीं कि दो तीन महीने बाद भी वो उस इंसान के लिए कोई मतलब रखती हो। कोई चीज़ केवल इसलिए फ़ायदेमंद नहीं हो जाती क्योंकि सेल्स पर्सन ने ऐसा कहा है। कोई भी चीज़ की वैल्यू हमेशा बायर की नज़र में होती है और जैसा कि पहले भी कहा है कि बायर्स को आपके प्रोडक्ट खरीदने में कोई वैल्यू नज़र नहीं आती है, बल्कि वो उसमें इंटरेस्टेड होता है कि आपके प्रोडक्ट या सर्विस से उसका क्या आउटकम मिलने वाला है। तो एक सेल्स पर्सन को ये अंदाज़ा लगाना होता है कि बायर के लिए पॉसिबल वैल्यू क्या हो सकती है। इस पॉसिबल वैल्यू को समझने के लिए ज़रूरी है कि आप अपने फ्यूचर कस्टमर से बात करें, उनको सुनें और उनकी ज़रूरत को समझें। अगर आप अपने दिमाग में ये बात बैठा लें कि ये पॉसिबल वैल्यू ही है, तो प्रोस्पेक्ट से बात करते हुए आप ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होंगे और अपने कस्टमर को समझने की कोशिश करेंगे। तो ये तो हो गया पीवीपी के बारे में। अब आते हैं कि हमें क्या नहीं करना चाहिए। इस पर बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर आप कुछ गलत कह जाते हैं तो या तो आपका इंटरेस्टेड कस्टमर उखड़ हो सकता है, हम इतने सालों से इस बिजनेस में हैं, या ऐसा ही कुछ और कहना, मतलब अपना ही गुणगान करना, या फिर ये कहना कि आपको इसके साथ गिफ्ट मिलेगा, आपके प्रोडक्ट या उससे मिलने वाले रिजल्ट को बेहतर नहीं बना देता। अब तक हम ये तो देख ही चुके हैं कि हमारे बायर्स को क्या चाहिए और वो किस चीज़ को अवॉइड करते हैं। इन्हीं दोनों को मिलाकर कि आप अपने पीवीपी तैयार कर सकते हैं। इसके लिए कुछ खास बातों को ध्यान में रखना होगा। हर बायर की कुछ विशेष परेशानियां होती हैं और अगर आपका पीवीपी उन परेशानियों को कम करता है तो बायर ज़रूर इंटरेस्टेड होगा। जैसे कि आपका प्रोडक्ट कैसे उनके काम को आसान या हल्का कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका पीवीपी है कि बिना किसी मेहनत, एक्सरसाइज या डाइटिंग के वजन कम कर सकता है, तो ये बहुत से लोगों को अट्रैक्ट करेगा। एक और पीवीपी जो बायर्स में इंटरेस्ट जगा सकता है वो है कि किस तरह आपका प्रोडक्ट यूज करके वो अपनी कॉस्ट कम कर सकते हैं।
ये बहुत कॉमन है, जैसे मोबाइल रिचार्ज की कॉस्ट पर ओटीटी सब्सक्रिप्शन देना। पर जैसा कि अभी कहा, ये तो सभी ऑफर करते हैं। आपकी स्कीम में क्या फ़र्क है और अगला आपसे ही क्यों ले? तो एक और फैक्टर जो बायर में आपके प्रोडक्ट या सर्विस के लिए इंटरेस्ट जगा सकता है, वो है कि आप बाकियों से अलग क्या ऑफर कर रहे हैं। जैसे कुछ दिन के लिए एक मोबाइल कंपनी ने एक ऑफर मार्केट में उतारा था कि उतने अमाउंट के ही रिचार्ज में ज़्यादा दिन की वैलिडिटी देना। कहने का मतलब है कि आपकी सेल्स पिच में कुछ खास होना चाहिए जो आपके कस्टमर में इंटरेस्ट जगा सके। अपनी सेल्स पिच में एक और चीज़ ऐड करके आप उसके असर को और बढ़ा सकते हैं। आप अपने सेटिस्फाइड कस्टमर्स का एग्जाम्पल दे सकते हैं। इसके लिए अपनी सक्सेसफुल सेल्स को एनालाइज कीजिए, अपने पुराने कस्टमर से बात कीजिए और समझिए कि आपके प्रोडक्ट या सर्विस से उन्हें किस तरह से बेनिफिट मिला। अगर हो सके तो उनसे टेस्टिमोनियल या रिकमेंडेशन लीजिए और उसको अपने पीवीपी में यूज कीजिए। एक और बात जो किसी बायर को मोटिवेट करती है वो है फीलिंग ऑफ इनएडिक्वेसी, या जो उसे लगता है कि उसमें कुछ कमी है, जैसे कि वो ज़्यादा मोटा है, गंजा हो रहा है, मुझे इंग्लिश नहीं आती है या वगैरह वगैरह। अगर उस कमी को दूर करने के लिए आप बायर को कुछ ऑफर कर सकते हैं तो वो ज़रूर इंटरेस्टेड होगा। एक और चीज़ जो ध्यान में रखना ज़रूरी है वो है कि आप कंपनी में किससे बात कर रहे हैं। एक ही प्रोडक्ट की वैल्यू हर आदमी के लिए फ़र्क होती है। जो ऑफिस में बैठकर कोई टूल ऑर्डर कर रहा है और जिसे उस टूल को यूज़ करना है, दोनों के व्यूज़ फ़र्क होंगे। लिहाजा जब आप अपने प्रोस्पेक्टिंग कॉल के लिए तैयारी करें तो इस बात का ध्यान रखें कि आप किससे बात करने जा रहे हैं और उनकी खास ज़रूरत क्या है। तो ठीक है, इस एपिसोड में हमें ये पता चल गया कि प्रोस्पेक्ट में क्या चीज़ इंटरेस्ट जगा सकती है, पर ये पता कहाँ चलेगा, इसकी बात हम करेंगे अगले एपिसोड में। एपिसोड थ्री, जानकारी कैसे हासिल करें। हमने पिछले एपिसोड में बात की कि कस्टमर्स को कौन सी चीजें अट्रैक्ट कर सकती हैं, लेकिन अगला सवाल जो दिमाग में आता है कि अपने पॉसिबल कस्टमर्स के बारे में कौन सी बातें पता करनी और आखिर ये कैसे और कहाँ मिलेंगी। सबसे पहले तो बात करेंगे हम अपने कस्टमर्स के बारे में क्या एक्चुअल इंफॉर्मेशन पता करेंगे। इसे इंटेलिजेंस गैदरिंग भी कहा जा सकता है। ये इस पर डिपेंड करता है कि आप कौन सा प्रोडक्ट बेच रहे हैं और कोई उसे क्यों खरीदेगा।
आमतौर पर आपको न केवल बेसिक स्टैटिस्टिक्स चाहिए, बल्कि अपने कस्टमर की सिचुएशन के बारे में भी पता करना होगा। इसके साथ ही कंपनी कितनी बड़ी है, कितनी जगहों पर फैली है, कितने एम्प्लॉयज़ हैं, फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, और सबसे ज़रूरी तो यही है कि कंपनी का काम क्या है। कंपनी की सिचुएशन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन बहुत ही ज़्यादा काम की साबित हो सकती है, क्योंकि इससे ही पता चलता है कि उन्हें कोई खास समस्या, ज़रूरत या गोल है। एग्जाम्पल के लिए अगर उनके प्रोडक्शन में कोई कमी है जिसे आपके प्रोडक्ट से दूर किया जा सकता है, तो ऐसे में वो आपके प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड हो सकते हैं। हो सकता है कि कोई नया टैक्स इंट्रोड्यूस हुआ हो जिसे कैलकुलेट करने के लिए उन्हें किसी सॉफ्टवेयर की ज़रूरत हो। बायर अपना काम बढ़ा रहा है कि घटा रहा है, उसके लिए भी उसे आपकी सर्विस की ज़रूरत पड़ सकती है। ऐसी कई स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स की जानकारी जो आपके प्रोडक्ट से रिलेटेड हो, आपके काम आ सकती है। हम पहले भी बात कर चुके हैं कि किसी प्रोडक्ट या सर्विस की वैल्यू समय के साथ बदलती रहती है। जो चीज़ आज काम की नहीं है, वो कल हो सकती है। तो कभी-कभार कुछ ट्रिगर इवेंट्स होते हैं जो तेज़ी से आपके बायर की रिक्वायरमेंट को बदल सकते हैं। जैसे अगर वो किसी प्रोडक्ट को यूज़ कर रहा है लेकिन उसमें कोई समस्या आ जाए, या फिर हो सकता है कि जिस पर्सन को बाइंग डिसीजन लेना हो वो बदल गया हो। टेलीकॉलर जब बात करता है तो एक हल्का सा पर्सनल टच, मतलब अपनापन, जहां आप अपने कस्टमर को ये एहसास दिला सकें कि आपने उनकी समस्या या नीड को समझने की कोशिश की है, बहुत काम आती है। तो आपको अपने बायर की business, personal life, special interest के बारे में पता करना है। कहना तो बड़ा आसान है कि इन सब बातों को पता करना है, लेकिन मुद्दा ये है कि ये सब होगा कैसे। पहली जगह जहां आपको बायर के बारे में इंफॉर्मेशन मिल सकती है वो है आपका अपना डेटाबेस। इसमें अगर कोई पहले से आपका बायर है तो काफ़ी चांसेस हैं कि फिर से आपके प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड हो। फिर आज के ज़माने में कितनी इंफॉर्मेशन तो आपको ऑनलाइन ही मिल जाएगी। हो सकता है कि उनकी कोई वेबसाइट हो जिसमें अबाउट अस पेज में काफ़ी कुछ पता चल सकता है। फिर कंपनीज प्रेस रिलीज देती हैं, उनके newsletter होते हैं। कंपनी में कोई एक्सपेंशन हो रहा है या कोई मेजर इवेंट तो वो ज़रूर आपको ऑनलाइन मिल जाएगा। अगर आप चाहें तो गूगल अलर्ट्स पर अपने मेन बायर्स और कॉम्पिटिटर्स के लिए अलर्ट लगा सकते हैं। अभी तक तो हम केवल पॉसिबल कस्टमर और बायर्स की बात कर रहे थे, लेकिन अपने कॉम्पिटिटर की खबर रखना भी बहुत काम आता है। आपके कॉम्पिटिटर की कोई परेशानी आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती है।
ऐसे में अगर आपका बायर आपके कॉम्पिटिटर से सामान लेता है तो आप मौके का फ़ायदा उठाकर अपना प्रोडक्ट बेच सकते हैं। लिंक्डइन, जो कि एक प्रोफेशनल नेटवर्क साइट है, नए कस्टमर ढूँढने या उनके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने में काफ़ी काम आती है। आइए देखते हैं कि इसको हम अपनी कॉल्स को स्मार्ट कॉल बनाने में कैसे यूज़ कर सकते हैं। आप इसमें सर्च करके अपनी पॉसिबल कस्टमर लिस्ट बनाने में मदद ले सकते हैं, या फिर इसमें एक ऑप्शन होता है हुज लुकिंग एट यू. इस फीचर से आप लोगों की प्रोफ़ाइल स्टडी करके उनके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। आप अपने लिंक्डइन कनेक्शन को डायरेक्ट मैसेज भेज सकते हैं। अगर आपका पेड अकाउंट है तो आप किसी को भी मैसेज कर सकते हैं। ये Cold Calling से ज़्यादा असरदार है। इसके अलावा तमाम सोशल नेटवर्किंग साइट्स मौजूद हैं, जैसे कि फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, जहाँ से आपको Smart Calling के लिए इंफॉर्मेशन मिल सकती है। ट्विटर पर आप बिना कनेक्शन रिक्वेस्ट के किसी को भी फॉलो कर सकते हैं। इससे आपको पॉसिबल कस्टमर्स के बारे में काफ़ी पता चल सकता है। इस तरह अगर आपके टारगेट बायर्स यूट्यूब पर एक्टिव हैं तो वहाँ से भी आपको कुछ पता चल सकता है। तो ये था ऑनलाइन रिसर्च। इसके अलावा आप अपने प्रोस्पेक्ट या पॉसिबल कस्टमर्स की ऑर्गेनाइजेशन में काम करने वाले दूसरे लोगों से बात करके भी काफ़ी कुछ जान सकते हैं। इसे सोशल इंजीनियरिंग कहा जाता है। ये टेक्निक बहुत कम सेल्स पर्सन इस्तेमाल करते हैं, जबकि इससे काफ़ी फ़ायदा मिल सकता है। अगर आप बातचीत में माहिर हैं तो ये काम आपके लिए बहुत आसान होगा। लोग तो बात करने के लिए हमेशा तैयार ही बैठे होते हैं, कोई सुनने या पूछने वाला हो तो। अगर आप उनमें से हैं जिसे ये आइडिया नहीं हो पा रहा है कि कैसे बात शुरू की जाए, तो उसके लिए कुछ सजेशन सुनिए। जब आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में कॉल कीजिए तो सबसे पहले तो आप अपने आप के बारे में बताएँ कि आप कौन हैं और किस कंपनी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। फिर सुनने वाले से कुछ मदद मांगिए। ज़्यादातर लोग मदद के लिए तैयार हो ही जाते हैं। अब आप जिसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन चाहते हैं उसका जिक्र करते हुए वजह दीजिए कि आप पहले से उनके बारे में पूछताछ क्यों कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप कह सकते हैं कि आप पहले से इसलिए पता कर रहे हैं कि आप उनके बॉस का कीमती समय बर्बाद नहीं करना चाहते। अपने सवाल तैयार रखिए या कम से कम पॉइंट्स बनाकर रखिए और वो बातें जानने की कोशिश कीजिए जिसके बारे में आपको ठीक से पता नहीं है। इसके जरिए आप एक बेहतर कॉल कर सकेंगे। जब किसी को भी आप कॉल करें तो अपने प्रोडक्ट के बारे में बताने के साथ-साथ रीजन भी दीजिए कि आप कोई ऑफर क्यों दे रहे हैं। ये सब तो ठीक है कि क्या पता करना है, लेकिन आखिर बात किससे की जाए। पहला ऑप्शन तो यही है कि जो भी फोन उठाए। इसके अलावा जो लोग उस ऑर्गेनाइजेशन में आपका प्रोडक्ट एक्चुअल में यूज करते हों, आखिर उनसे बेहतर कौन बता सकता है कि कंपनी को किस चीज़ की ज़रूरत है।
फिर गेटकीपर्स, असिस्टेंट्स ऐसे लोग हैं जो बहुत अहम होते हैं, जो आपके बायर्स के बारे में काफ़ी बता सकते हैं। आप HR, public relation, customer service, purchase department, help desk से भी बात कर सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि हर कोई आपकी मदद करने को तैयार हो जाए, लेकिन बिना कोशिश किए आप जानेंगे कैसे? और कभी-कभी कोई सही दांव लग भी जाता है, इसलिए कोशिश ज़रूर कीजिए। कुछ लोगों को ये लग रहा होगा कि ऐसे कैसे किसी से भी बात कर लें, कहीं लेने के देने ना पड़ जाएं। वैसे तो कोई साधारण पूछताछ पर ऐतराज़ करता नहीं है, लेकिन अगर कोई टोक देता भी है तो आप कह सकते हैं कि आप केवल तसल्ली करना चाहते थे कि बायर को इस प्रोडक्ट से कोई फ़ायदा मिलेगा या नहीं, ताकि उनका समय बर्बाद ना करूं। तो ये थी बात इंटेलिजेंस गैदरिंग की। अब अगले एपिसोड में बात करेंगे कि अपने ऑब्जेक्टिव्स या गोल्स कैसे सेट करें। इसके साथ में एक जो सबसे अहम सवाल होता है कि कब कॉल करना चाहिए, इसका जवाब ढूंढेंगे अगले एपिसोड में। अपने ऑब्जेक्टिव तय करें। कभी कॉल करने के बाद ऐसा महसूस हुआ कि गलती कर बैठे, बात कुछ करनी थी लेकिन इधर-उधर की बात करके ही रह गए? शायद ये इसलिए होता है कि आपने पहले से ही तय नहीं किया कि आप चाहते क्या हैं। अगर आप फोन prospecting कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि आपका मकसद अपना सामान बेचना है। ये है आपका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव। लेकिन उससे पहले कई स्टेप्स होते हैं, जैसे कि अपने बायर को कन्विंस करना कि वो मैनेजमेंट से अप्रूवल की बात करेगा, या फिर आपका इमीडिएट गोल केवल उनको एक डेमो या प्रेजेंटेशन के लिए राजी करना हो सकता है। हमारा कहना है कि हमेशा बड़ी सोच रखिए। आप बड़ा गोल रखेंगे तभी अपने टारगेट तक पहुंच पाएंगे। अगर आप केवल ये सोचकर कॉल कर रहे हैं कि पता करते हैं और आगे से आपका प्रोस्पेक्ट कुछ इंटरेस्ट दिखाता है, तो आपकी अधूरी तैयारी बनते काम को बिगाड़ सकती है। अगर आप पहले से ही सोच कर रखें कि मुझे हर कॉल में सक्सेस पाना है, तो ये होके जरूर रहेगा। भले ही हर प्रोस्पेक्ट एक सेल में कन्वर्ट ना हो, लेकिन फिर भी आपको एक साफ जवाब तो मिल ही जाएगा। अच्छा, ये भी कहा जाता है कि prospecting में बस अपॉइंटमेंट पाने की कोशिश करो। ये क्या बात हुई? जब आपका गोल सेल है तो फोन पर ही क्यों नहीं? अपॉइंटमेंट का सवाल वहां उठता है जहां आउटसोर्स्ड कॉलर या business डेवलपमेंट रिप्रेजेंटेटिव किसी और के लिए prospecting कर रहा हो, लेकिन अपॉइंटमेंट क्यों नहीं? अक्सर इस तरह की मीटिंग ध्यान से उतर जाती है। अगर किसी से बात करने का मौका मिल ही गया है तो उसको बात के लिए क्यों टालना?
जो सेल आज और अभी हो सकती है, उसको आगे के लिए टालने में कोई समझदारी नहीं है। मान लीजिए कि आपने किसी को कॉल किया और वो आपके प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड है, तो क्या आप उससे कहेंगे कि नहीं, आज बस इतना ही, हम दो दिन बाद इस पर बात करेंगे? हाँ, ये भी हो सकता है कि आपका प्रोस्पेक्ट तब तक मन बदल ले। दूसरी सिचुएशन ये भी हो सकती है कि प्रोस्पेक्ट आपका प्रोडक्ट नहीं लेना चाहता। तो अगर आप पूरी बात पहले ही कॉल में कर ले तो कम से कम आप उस पर समय बर्बाद करने की बजाय अगले प्रोस्पेक्ट पर ध्यान दे सकते हैं। पहली कॉल बहुत इंपॉर्टेंट होती है और वही तय करती है कि नतीजा क्या होगा। इसलिए हर कॉल इस उम्मीद और तैयारी से कीजिए कि आज तो आपने बाजी मार ही लेंगे। अब आते हैं सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव पर। जो भी सेल्स में है वो जानता है कि हर कॉल सक्सेसफुल नहीं हो सकती। कई prospects होंगे जो साफ मना कर देंगे। ऐसे में आपका रिएक्शन क्या होता है? अरे, एक और rejection, क्या मुसीबत है, क्यों मुझे ही ऐसा जवाब मिलता है। वहीं दूसरा उसी rejection पर थोड़ी और बात बढ़ाने की कोशिश करता है और अपने प्रोस्पेक्ट को कम से कम newsletter के लिए साइन अप करा लेता है। तो इसने क्या किया? इसने हिम्मत नहीं हारी और अगर अपना प्राइमरी ऑब्जेक्टिव यानी सेल नहीं भी कर पाया तो कम से कम एक सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव तो पा लिया। अगर आप हर छोटे कदम को हासिल करने की कोशिश नहीं करेंगे तो prospecting करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसलिए ये मानकर चलिए कि अगर सेल्स ना भी हो तो उसकी जगह एक अच्छा इंप्रेशन या आगे किसी दिन पर बात करने के लिए राजी कर लेना, ये भी एक कदम आगे बढ़ना है। ये सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव एक तरह से दाना डालने के बराबर है। अगर आप rejection सुनकर फोन रख देते हैं तो बात वहीं खत्म हो जाती है, लेकिन अगर आप उसके बावजूद rejection के कारण को समझने की कोशिश करते हैं या बातों बातों में अपने प्रोस्पेक्ट के दिमाग में ये बात डालने में सक्सेसफुल हो जाते हैं कि कभी फ्यूचर में उसको अगर ज़रूरत पड़ी तो वो आपसे कांटेक्ट करे, तो आपने अपना सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव पा लिया है। हो सकता है उसे आज आपके प्रोडक्ट या सर्विस की ज़रूरत नहीं है, लेकिन समय बदलते देर नहीं लगती और हो सकता है कि वो आपको बाद में कांटेक्ट कर ले। शर्त बस इतनी है कि ये ख्याल आपको ही अपने प्रोस्पेक्ट के दिमाग में डालना है। इसके लिए हमेशा सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव रखिए। ये न केवल आगे चलकर सेल में कन्वर्ट हो सकता है, बल्कि आपके मनोबल के लिए भी अच्छा है। चलिए, ऑब्जेक्टिव तो तय कर लिए, पर अभी भी कई इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बाकी हैं जिनको कॉल करने से पहले जान लेना चाहिए।
हम सब में ये आदत होती है कि कोई भी काम करने से पहले उसके सफल होने के चांसेस के बारे में ज़्यादा सोचते हैं। हम लोग उसके स्टैटिस्टिक्स देखने लगते हैं कि इसमें रेट ऑफ सक्सेस क्या है, लेकिन सोचने की बात यह है कि हर सेक्टर के फैक्टर्स में फ़र्क होता है और स्टैटिस्टिक्स के चक्कर में पढ़कर ये मत भूलिए कि जो सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो खुद वो आदमी है जो सेलिंग कर रहा है। एक और सवाल जो कॉल करने से पहले दिमाग में आता है कि कौन सा समय सही होगा। इसमें फिर वही बात आती है कि कोई एक समय तय नहीं किया जा सकता। कुछ कॉमन सेंस लगा के और कुछ इंटेलिजेंस गैदरिंग से पता करके एक अंदाज़ा ही लगाया जा सकता है। जैसे कि किसी के बिजी आवर्स में कॉल करना ठीक नहीं रहेगा, पर सही समय का इतना इंतजार मत कीजिए कि कॉल ही ना करें, कॉल करते रहिए, सक्सेस आपको मिलकर रहेगी। एक और बात जिस पर Art Sobczak जोर देते हैं कि कॉल करना एक रिचुअल या प्रथा बना लीजिए, मतलब तय कर लीजिए कि बिना छुट्टी अपने तय समय पर आप कॉल करेंगे। हाँ, और सबसे ज़रूरी, उस दौरान केवल कॉलिंग पर ही ध्यान दीजिए। यहाँ तक कि कॉल से पहले की प्लानिंग भी उस समय नहीं करना है। जब आप केवल कॉलिंग पर ही फोकस करेंगे तो अच्छे नतीजे भी मिलेंगे। तो क्या टाइम तय किया है आपने कॉल करने का? जानते हैं, जब आप उस फ्लो या जोन में आ जाते हैं तो वही सबसे बेहतर टाइम है कॉल करने का, क्योंकि ऐसे में सब कुछ अपने आप सही होने लगता है। इसका भरपूर फायदा उठाइए, ज्यादा रुककर सोचिए नहीं। जहां तक हो सके अपने दिन की आखिरी कॉल वो रखिए जिससे आपको कोई सेल या फिर कोई पॉजिटिव नतीजा मिला हो। इससे आपका मूड और जोश दोनों बना रहता है और आप अगले दिन के लिए भी जोश में रहते हैं। प्रोस्पेक्ट कॉलिंग आजकल इतनी कॉमन हो गई है कि अक्सर बायर्स इसको भुला देते हैं। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपका प्रोस्पेक्ट आपको याद रखे तो ऐसे टाइम पर कॉल कीजिए जब बाकी लोग कॉल नहीं करते हैं, जैसे छुट्टियों के आसपास या फिर वीकेंड पर। ऐसे में लोग कुछ रिलैक्स्ड होते हैं और इसलिए आराम से सुनने को तैयार हो सकते हैं। कभी-कभार ईयर एंडिंग मतलब फरवरी मार्च में कॉल करना फायदेमंद साबित हो सकता है, क्योंकि इस दौरान बचे हुए फंड्स को यूज करना होता है या फिर टैक्स बचाना होता है। कुछ और अनकॉमन समय जब आप कॉल करना सही रहता है उसका भी जिक्र कर लेते हैं। सुबह ऑफिस शुरू होने से पहले या फिर शाम को ऑफिस के टाइम के बाद। ये वो समय होता है जब एग्जीक्यूटिव्स या ओनर्स ऑफिस आवर्स के शोर शराबे से अलग अपना काम निपटाते हैं। ये सब बातें तो जनरल थी, लेकिन जब आप किसी बायर से कांटेक्ट बना चुके हैं तो आपको फॉलो अप कॉल की भी जरूरत पड़ती है। अपने सीआरएम या कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट सिस्टम में हर क्लाइंट के बारे में फीड करके रखिए कि उसे कॉल करने का कौन सा समय बेहतर है। और हाँ, अगर किसी के बारे में अभी आपके पास ये इन्फॉर्मेशन नहीं है तो अलग-अलग टाइम पर कॉल करके देखिए।
अपने आप सही समय पता चल जाएगा। लेकिन क्या फ़ोन prospecting अपने आप में काफ़ी है? Smart Calling मार्केटिंग स्ट्रेटजी का एक और हिस्सा है। क्योंकि हम अलग अलग जगह से इंफॉर्मेशन पाते हैं, इसलिए बाकी तरीके जैसे कि ईमेल, मैसेजेस और उसके साथ सोशल मीडिया नेटवर्क से कांटेक्ट बनाना भी उतना ही ज़रूरी है। इसके अलावा अगर आप स्मार्ट कॉल करने से पहले कोई छोटा सा गिफ्ट भेज सके तो आप अपने बायर के दिलो दिमाग में अपने लिए एक अलग जगह बना सकते हैं। ये कोई बुक हो सकती है, या फिर अगर आप इतना नहीं खर्च करना चाहते तो news clipping, article, greeting card या कोई भी ऐसी चीज़ जो आपके बायर के लिए काम की हो सकती है। कभी भी भूलकर अपनी कंपनी का कोई प्रमोशनल मटेरियल ना भेजें। हाँ, कुछ भेजने से पहले आपको ये पता करना होगा कि क्या भेजना सही होगा। एक जनरल ईमेल भेजने की बजाय एक पर्सनलाइज्ड मैसेज बहुत ज़्यादा असरदार साबित हो सकता है। ज़रूरी नहीं कि आप अपनी ईमेल में टेक्स्ट मैसेजेस भेजें, उसकी जगह मल्टीमीडिया मैसेजेस ज़्यादा असरदार होंगे। टेलीकॉलिंग में जो सबसे बड़ी दिक्कत आती है कि आप असिस्टेंट तक ही पहुँच पाते और जो आपका एक्चुअल बायर है उससे आपकी बात नहीं हो पाती है। इसके लिए आपको बायर्स या डिसीजन मेकर का डायरेक्ट नंबर तलाशना होगा। ये आप इंटेलिजेंस गैदरिंग या सोशल इंजीनियरिंग के जरिए पा सकते हैं। पर फिर भी अगर आपको इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही है तो आप वाइल्ड कार्ड सर्च कर सकते हैं। इसके लिए एस्ट्रिस्क के साथ बायर की भी कोई इन्फॉर्मेशन डालकर गूगल में सर्च कर सकते हैं। यहाँ तक तो बातें हो गई कि कॉल करने से पहले कौन सी तैयारी करनी चाहिए, पर सारी तैयारी तभी काम आएगी जब सेलर सही से बात कर सके। तो अगले एपिसोड में बात करेंगे कि आखिर कहा क्या जाए, क्या बोलना है। नंबर घुमा लेना बहुत आसान है, लेकिन अगर आपको ये नहीं मालूम कि कैसे बात करनी है तो आप कभी सक्सेसफुल नहीं हो सकते। सबसे पहले तो कभी भी ऐसी उम्मीद नहीं रखिए कि आपका बायर आपका मैसेज सुनकर कॉल बैक करने वाला है। अब ये मत सोचने लगिएगा कि फिर वॉइस मेल छोड़ने का फायदा ही क्या है, पर ये एक बेहतर मौका हो सकता है एक बढ़िया इंप्रेशन बनाने का। पर ज्यादातर लोग इसी में गलती कर जाते हैं। जब आप अपना मैसेज तैयार करें तो कुछ बातें ध्यान में रखें। पहला तो आपके मैसेज से बायर के दिमाग में एक उलझन या जिज्ञासा पैदा होनी चाहिए। शुरुआत अपने को इंट्रोड्यूस करते हुए करें, जिसमें आप अपना नाम और अपनी कंपनी का नाम बताएं। उसके बाद आपको अपने बायर्स को ये बताना है कि आपके प्रोडक्ट या सर्विस की पॉसिबल वैल्यू क्या है। अपने मैसेज में हमेशा ये ज़रूर कहें कि आपको कैसे कांटेक्ट किया जा सकता है। याद रखिए, आपकी तैयारी पूरी होनी चाहिए। आपने जो भी ओपनिंग लाइन या पहली लाइन सोची है वो आपको पूरी तरह याद होनी चाहिए। ज़रा सी भी झिझक या गलती आपका इंप्रेशन बिगाड़ सकती है।
अपने मैसेज में ये ज़रूर बताएँ कि आप उनको फिर से कब कॉल करेंगे। ज़ाहिर है कि आपका मैसेज सुनते ही कोई भी बायर आपको तुरंत कॉल नहीं करने वाला है। ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप उनको बार बार कॉल करें। एक सवाल जो दिमाग में उठ रहा होगा कि दूसरी बार कॉल करने पर क्या अपना मैसेज बदल देना चाहिए? पर जब पहला मैसेज तैयार करने के लिए आपने इतनी मेहनत की है तो उसको बदलना क्यों? आपको क्या लगता है कि किसी को एक बार में आपका मैसेज रट गया होगा? बल्कि अगर आप एक ही मैसेज दोहराएँगे तो हो सकता है कि वो सुनने वाले के दिमाग में बैठ जाए। अच्छा, अगर कॉल करने पर आपको आंसरिंग मशीन मिले तो आप क्या करते हैं? फ़ोन काट देते हैं? जानते हैं ऐसा करने पर आप कितना बड़ा मौका गवा रहे हैं। अक्सर आपको रिकॉर्डिंग में दूसरा कॉन्टैक्ट नंबर या किसी असिस्टेंट का नंबर मिल सकता है, जिसे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये आपकी एक और समस्या का हल भी निकाल सकता है। कुछ नाम ऐसे होते हैं जिनकी स्पेलिंग से समझ नहीं आता कि इनको बोलना कैसे है। आंसरिंग मशीन में आपको ये भी पता चल सकता है। आप एक अनजान को कॉल कर रहे हैं जिसके बारे में आप कुछ नहीं जानते, इसलिए हर एक क्लू आपके काम आ सकता है। उसकी रिकॉर्डिंग में उसके बोलने का अंदाज भी उसके बारे में काफ़ी कुछ बता सकता है। उसी तरह जो अलग अलग ऑप्शन सेलेक्ट करने होते हैं, इन रिकॉर्डिंग्स में उससे भी पता चल जाता है कि कंपनी में कौन सी डिपार्टमेंट्स या सर्विसेज़ मिलती हैं। अच्छा, यहाँ पर कुछ खास टिप्स बता रहे हैं, जरा गौर से सुनिएगा। जब भी कॉल करने पर आपको वॉइस मेल मिले तो एक बार फिर से ट्राई ज़रूर कीजिए। कभी कभार आदमी डेस्क पर ना होने की वजह से या किसी काम में बिज़ी होने के कारण तुरंत फ़ोन नहीं उठा पाता। एक और काम की बात, कॉल करने का टाइम नोट कीजिए और अगली दफ़ा उस टाइम पर मत कॉल कीजिए। अगर आपको किसी सीनियर आदमी से बात करनी है तो उसके असिस्टेंट से जानने की कोशिश कीजिए कि कॉल करने के लिए कौन सा समय सही रहेगा। वॉइस मेल पर मैसेज छोड़ने पर एक बड़ी मुश्किल खड़ी हो जाती है। जब अगला आपके मैसेज को सुनता है तो अक्सर कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन एक बार में समझ नहीं आती। इसलिए जब भी वॉइस मैसेज छोड़ें तो अपना नाम और कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन दो बार बोले और आराम से बोले ताकि अगला उसे लिख सके। अच्छा, जो भी बायर है या डिसाइडिंग अथॉरिटी, उसके पास बहुत लोग कॉल करते हैं। ऐसे में आपका कॉल उस भीड़ में खो सकता है। अगर आप चाहते हैं कि आपका कॉल अलग से याद रखा जाए तो उसके लिए कुछ हथकंडे अपनाने होंगे। अगर हो सके तो आप अपने बायर के असिस्टेंट से रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि वे आपका मैसेज नोट करके बायर के डेस्क पर सबसे सामने रख दे, जहाँ उसकी नज़र पड़ने के चांसेस ज़्यादा है। या फिर आप कॉल के बाद एक ईमेल भी भेज सकते हैं। लेकिन इन सब टैक्टिक्स के सक्सेसफुल होने के लिए ज़रूरी है कि आपका मैसेज खुद में ज़ोरदार हो। एक बात और यहाँ कहेंगे कि हार मानने से पहले एक आखिरी कोशिश तो बनती है।
अपने आखिरी कॉल में अपने प्रोस्पेक्ट को यह एहसास दिलाना भी ज़रूरी है कि इसके बाद आप कॉल नहीं करेंगे। इससे ये फ़ायदा मिल सकता है कि अगर आपका प्रोस्पेक्ट थोड़ा बहुत इंटरेस्टेड है और उसने अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया है तो आपका ये कॉल उसे एक्ट करने पर मजबूर कर सकता है। हाँ, मालूम है कि कुछ तो कहेंगे, चलो पीछा छूटा, पर कुछ को फोमो हो सकता है, यानी अरे मैं कहीं मौका ना गवा दूँ। किस लेवल पर आकर आप लास्ट मैसेज देंगे, ये इस पर डिपेंड करता है कि आप कौन सा प्रोडक्ट बेच रहे हैं। मतलब कंज्यूमर गुड्स हैं तो कम कॉल्स भी चलेंगे, लेकिन once in a life time product है तो ज़्यादा बार कोशिश करना बनता है। तो इस लास्ट मैसेज में आपको क्या कहना है? आप ये कह सकते हैं कि आपने कई बार कांटेक्ट करने की कोशिश की है, क्योंकि आपको लगा कि आपके प्रोडक्ट से बायर को कुछ फ़ायदा मिल सकता था, लेकिन क्योंकि बायर ने कुछ इंटरेस्ट नहीं दिखाया तो आप ये मानकर चल रहे हैं कि अभी वो इसको लेना नहीं चाहता। आपको जान के हैरानी होगी कि कभी-कभार इसे तुरंत रिस्पॉन्स मिल भी जाता है। आप अपने प्रोस्पेक्ट को जवाब देने का एक आसान ऑप्शन भी दे सकते हैं, जैसे कि आप इस कॉल के बाद एक ईमेल भेज रहे हैं और बायर उस पर केवल रिप्लाई सेंड कर दे तो आप आगे उसे सब संभाल लेंगे। जिसने भी टेलीकॉलिंग की है वो जानता है कि ज़्यादातर कॉल्स का कोई जवाब नहीं आता, तो अब इनका क्या किया जाए? ऐसे में आप कोई दूसरा तरीका यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप बायर को ईमेल भेज सकते हैं जिसमें आप उन्हें परेशान करने के लिए माफ़ी मांगते हुए उनके लिए मैसेज छोड़ सकते हैं। अभी तक तो हम बात कर रहे थे कि क्या करना चाहिए, लेकिन उतना ही ज़रूरी ये भी जानना है कि क्या नहीं करना चाहिए। कभी-कभी ऐसे टैक्टिक्स इस्तेमाल मत कीजिए जिसमें बायर को धोखे में रखें। केवल ये मैसेज छोड़ देना कि मेरा नाम और नंबर ये है और मुझे कॉल कर लीजिए, गलत है। आप शुरुआत में ही अपना इंप्रेशन बिगाड़ लेंगे। कुछ तो यहाँ तक भी कह देते हैं कि मेरे पास आपके लिए बहुत बढ़िया खबर है, और फिर ऐसा नाटक करते हैं कि फ़ोन गलती से कट गया। ये भूल के भी मत कीजिएगा। चलिए, ये तो बातें हो गई कि स्मार्ट कॉल में क्या कहना और करना चाहिए, लेकिन पूरी तैयारी करने के बाद एक दिक्कत और सामने आती है कि प्रोस्पेक्ट तक पहुंचा कैसे जाए। जितने भी सीनियर मैनेजर या डिसीजन मेकर हैं, उनसे डायरेक्ट बात करना इतना आसान नहीं होता। आपको उससे पहले उनके असिस्टेंट या गेट कीपर को कन्विंस करना होता है। तो अगले एपिसोड में हम बात करेंगे स्क्रीनर्स से किस तरह और क्या बात करें।
असिस्टेंट आपका दुश्मन नहीं है। बहुत से कॉलर्स के दिमाग में ये बात होती है कि असिस्टेंट अपने बॉस या बायर से बात ही नहीं करवाते और किसी तरह उस ऑब्स्टेकल को पार करना है। पर आप ये भूल जाते हैं कि जो असिस्टेंट है, गार्ड है, स्क्रीनर है, वो आपके बायर तक पहुँचने का रास्ता है, ना कि अड़चन। उनका गोल है अपने बॉस का समय बचाना और उन तक उसी को पहुँचने देना जो वाकई किसी काम के हो। और आपका काम है उस असिस्टेंट के विश्वास को जीतना कि आप वाकई उनके बॉस का फ़ायदा कराने वाले हैं। बस इतनी सी बात है। तो सबसे पहले तो असिस्टेंट की अहमियत समझिए। वो आपके बायर को बहुत अच्छे से जानते हैं और सोशल इंजीनियरिंग और इंटेलिजेंस गैदरिंग में बहुत काम आते हैं। अगर आप उनसे कतराने के बजाय उनसे मदद मांगेंगे तो आपका काम काफ़ी आसान हो जाएगा। ये बड़ी नेचुरल सी बात है कि अगर कोई आपसे अच्छे से बात करे या मदद मांगे तो आप ना चाहते हुए भी अच्छे से ही बात करेंगे। दूसरा, अक्सर असिस्टेंट्स ही बेसिक रिसर्च करने में अपने बॉस की मदद करते हैं। इसलिए असिस्टेंट को ही अगर आप अपना कस्टमर मानकर बात करेंगे तो आपके सक्सेसफुल होने के चांसेस बढ़ सकते हैं। जब कोई असिस्टेंट आपसे आपके कॉल का मकसद जानने की कोशिश करे तो खुलकर जवाब दीजिए। कोई भी असिस्टेंट ये नहीं चाहता कि किसी फालतू कॉलर की वजह से उसका बॉस नाराज़ या परेशान हो जाए। ना ही वो ये चाहता है कि कोई काम का कॉल मिस हो जाए। तो चलिए देखते हैं कि असिस्टेंट से कैसे बात करनी है। ज़ाहिर सी बात है कि आपसे पूछा जाएगा कि आपको किस बारे में बात करनी है। ऐसे में केवल अपने प्रोडक्ट का नाम बताने की बजाय आप ये बता सकते हैं कि आपके प्रोडक्ट से क्या फ़ायदा होता है। और साथ ही ये भी जोड़ सकते हैं कि क्या उनके यहाँ भी मिलती जुलती ज़रूरत है। लेकिन असिस्टेंट से बात करने में ये मत भूल जाइए कि आखिरकार आपको अपने बायर से बात करनी है। तो असिस्टेंट या स्क्रीनर से डायरेक्टली पूछिए कि उनके बॉस से किस समय बात हो सकती है। बात करते समय अपने बोलने के ढंग पर ध्यान दीजिए। ना तो आपको असिस्टेंट को नाराज़ करना है और ना ही आपको टालने का मौका देना है। तो एक कॉन्फिडेंट तरीके से बात कीजिए। हमेशा असिस्टेंट का नाम लेकर बात कीजिए, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा फ्रेंडली भी मत हो जाइएगा। अच्छा, कभी ऐसे भी होता है कि आपसे और इन्फॉर्मेशन या हार्ड कॉपी मंगाई जाती है। हो सकता है कि ये आपको टालने का तरीका हो या फिर वाकई फुल इन्फॉर्मेशन चाहिए हो। ऐसे में आप पहले डिस्कस कर सकते हैं। आपने इसलिए कॉल किया है कि सबका समय बर्बाद करने की बजाय शुरुआत में ही समझ लिया जाए कि कौन सी चीज़ काम की है और उसी मुताबिक आगे बढ़ा जाए। हार्ड कॉपी या अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड ब्रोशर वगैरह भेजते समय इस बात का ध्यान रखिए कि अगर असिस्टेंट ने इन्फॉर्मेशन मांगी है तो उसी के नाम से भेजिए। अगर आप पोस्ट से भेज रहे हैं तो पता हाथ से लिखिए, क्योंकि इससे एक पर्सनल टच आ जाता है। और हाँ, आपको अपने प्रोडक्ट के बारे में सब कुछ पता है और ये भी कि उसमें क्या इम्पोर्टेंट है। इसलिए सुंदरता पर कम ध्यान दीजिए और इस पर ज़्यादा ध्यान कि आप उस पर इम्पोर्टेंट पार्ट्स को मार्क करें और बहुत ज़्यादा फॉर्मल होने की ज़रूरत नहीं है। सीधे पॉइंट पर आइए। सब तैयारी करने के बाद और असिस्टेंट को पार करने के बाद अब आपको मौका मिलता है अपने प्रोस्पेक्ट से बात करने का। पहले दस सेकंड पर आपकी सक्सेस डिपेंड करती है। तो शुरू करते हैं कि क्या बात नहीं कहनी है। सबसे पहले तो खुद को हल्के में मत लीजिए। कभी ये मत कहिए कि बस इसलिए कॉल किया था या बस इतना बताना था। मैं बस अपने और अपने प्रोडक्ट के बारे में बताना चाहता था। ये सब समय की बर्बादी है और सुनने वाला भी सोचता है कि उसको इन सबसे क्या लेना। कभी भी बायर से मदद नहीं मांगना है। आपको ये जताना है कि आप अपने प्रोडक्ट के ज़रिए उनकी मदद कर सकते हैं। अपने ओपनिंग स्टेटमेंट को बहुत सोच समझ कर तैयार करना है। जब तक आप अपनी वैल्यू के बारे में अपने प्रोस्पेक्ट को कन्विंस ना कर ले, तब तक उनसे किसी भी फैसले, चाहे खरीदने का या फिर मिलने का, जैसी उम्मीद मत कीजिए। कुछ बातें जो कभी नहीं कहनी चाहिए, उनके कुछ एग्जाम्पल्स हैं कि बस आपको कुछ बताना चाहता था या फिर मैं आपको कुछ जानकारी देना चाहता था। कभी भी शुरुआत में ही ऐलान मत कीजिए कि आपकी वजह से कितना फ़ायदा होने वाला है। कोई क्यों आपकी बड़ी बड़ी बातें सुनना चाहेगा? वो तो यही सोचेगा, अरे इससे पीछा छुड़ाओ। फिर किसी से कॉल करते समय हालचाल पूछना ठीक होगा कि नहीं, ये भी सोचने की बात है। आमतौर पर ये सिचुएशन पर डिपेंड करता है। अगर आपका बायर बिज़ी है तो ये समय की बर्बादी है, लेकिन अगर आपको सही लगे तो आप पूछ भी सकते हैं। अब तक तो लगने लगा होगा कि फिर बोले क्या? ये समझने के लिए पहले तो ये देखते हैं कि आपकी ओपनिंग लाइन का मकसद क्या है। पहला ऑब्जेक्टिव तो यही है कि अपने प्रोस्पेक्ट को बात करने के लिए राजी करना। दूसरा है कि वो आपकी बात में इंटरेस्ट ले। इसके लिए ज़रूरी है कि आप स्क्रिप्ट तैयार करें। नहीं, हम ये नहीं कह रहे कि आप स्क्रिप्ट को रट कर बोलना शुरू कर दीजिए, लेकिन आपका ओपनिंग स्टेटमेंट तैयार होना चाहिए जिसे आप बेहिचक बोल सके। हाँ, मालूम है हमने कहा था कि रटी रटाई स्क्रिप्ट से सक्सेस नहीं मिलता, लेकिन एक रटी रटाई स्क्रिप्ट अगर नेचुरली बोली जाए तो ज़रूर काम करती है। और हाँ, स्क्रिप्ट हर एक प्रोस्पेक्ट के हिसाब से बनी हो ये भी ज़रूरी है। अगर आप बिना तैयारी के बोलेंगे तो या तो कुछ बातें भूल जाएँगे या फिर कहीं अटक जाएँगे। अभी तक बात हो रही थी कि कौन सी सावधानी बरतनी है, तो अब चलते हैं मेन मुद्दे पर, मतलब ओपनिंग स्टेटमेंट का स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस। सबसे पहले खुद को और जिस ऑर्गेनाइजेशन को आप रिप्रेजेंट करते हैं उसे इंट्रोड्यूस कीजिए। दूसरा, आपने जो इंटेलिजेंस गैदरिंग या सोशल इंजीनियरिंग की है, उसका रेफरेंस दीजिए। तीसरा पॉइंट जो आपको कवर करना है कि आपकी स्पेशलिटी क्या है। आपके प्रोस्पेक्ट को इससे तसल्ली मिलेगी कि आप अपनी फ़ील्ड के एक्सपर्ट हैं। चौथा, इसमें आप बताते हैं कि आप किस तरह से उनकी समस्या सॉल्व कर सकते हैं या फिर उनकी गोल को पाने में उनकी हेल्प कर सकते हैं। इसी से आपका पांचवा पॉइंट निकलता है, जिसमें आप पीवीपी या पॉसिबल वैल्यू की ओर इशारा करेंगे। फिर आप उन्हें बता सकते हैं कि किस तरह से प्रोडक्ट यूज़ करके दूसरों को मदद या किस तरह से फ़ायदा मिला है। ये सब तो बेस था। अब आप अपने प्रोस्पेक्ट से बातचीत करते हुए थोड़ी बहुत पूछताछ कर सकते हैं। इसमें आप उनसे कह सकते हैं कि आप कुछ डिस्कस करना चाहते हैं या उनके रिक्वायरमेंट समझना चाहते हैं या जानना चाहते हैं कि जो प्रोडक्ट आप सेल कर रहे हैं उससे बायर को किस तरह से फ़ायदा मिल सकता है। ये कुछ ज़्यादा ही लंबा लग रहा होगा, पर अगर टू द पॉइंट बात करेंगे और बायर के इंटरेस्ट की बात करेंगे तो वो ज़रूर सुनेगा। लेकिन आपको ये भी ख्याल रखना होगा कि आपका बायर अपना कीमती वक्त आपको दे रहा है। अगर आप चाहें तो अपने पीवीपी के बाद कह सकते हैं कि आप उनका ज़्यादा समय नहीं लेंगे। हमेशा वीजल वर्ड्स इस्तेमाल करें, जैसे कि हो सकता है, शायद वगैरह। जब हम असिस्टेंट्स के बारे में बात कर रहे हैं तो हमारा कहना था कि उसे अपना साथी या मददगार बना लीजिए। पर जब आप सीधे डिसीज़न मेकर से बात कर रहे हैं तो उसे ये लगना चाहिए कि आप दोनों एक ही लेवल के हैं। इसे स्टेटस अलाइनमेंट कहते हैं। जब किसी बायर को लगता है कि आप उसके लेवल के हैं और उसकी स्पेसिफिक ज़रूरत को समझते हैं तो वो आपसे बात करना भी पसंद करेगा। याद रखिएगा, जो आप ओपनिंग स्टेटमेंट बना रहे हैं, वही वॉइस मेल में भी आपके काम आएगा। कहीं आपको ये तो नहीं लगने लगा कि ये सब तो ठीक है, लेकिन कुछ बायर होते हैं जो आपकी सुनना ही नहीं चाहते और टालने की कोशिश करते रहते हैं। अगर ऐसा है तो सुनिए हमारा अगला एपिसोड, जिसमें हम बात करेंगे इसी समस्या के बारे में। बायर बात नहीं करना चाहता। आपने सब कुछ स्टेप बाय स्टेप फॉलो किया, लेकिन फिर भी बायर आपकी आवाज़ सुनते ही कोई बहाना करने लगता है या फिर कहता है कि वो इंटरेस्टेड नहीं है, तो इसमें निराश होने की कोई बात नहीं है। इसके लिए हमेशा तैयार रहिए। इस एपिसोड में हम बात करेंगे कि ऐसे सिचुएशन को किस तरह हैंडल करना है। किसी अनजान का फोन और उस पर वो आपको कुछ बेचने की कोशिश करे तो थोड़ा बहुत कतराना नेचुरल है। Smart Calling के राइटर Art Sobczak ने इसको रेसिस्टेंट रेफ्लेक्स रिस्पॉन्स यानी ट्रिपल आर का नाम दिया है, जिसका मतलब है कि आदमी सुनते ही खिलाफ हो जाता है और लॉजिक तो बिल्कुल सुनने को तैयार नहीं होता है। तो ऐसे में क्या किया जाए?
एक तरीका है पैटर्न इंटरप्ट। ये जो ट्रिपल आर का पैटर्न है, इसे ब्रेक करना ज़रूरी होता है, जिसके लिए आप कोई सवाल पूछ सकते हैं। इसको जवाब देते हुए अपने आप ये ट्रिपल आर इंटरप्ट हो जाएगा। लेकिन अपने पूछने का ढंग हल्का और थोड़ा सा निराशा और हैरानी का मिला जुला रखना ठीक होगा। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, एकदम से कोई सवाल मत दाग दीजिएगा। उससे पहले एक सॉफ्टनिंग लाइन, जैसे कि अच्छा मैं समझ सकता हूँ, कोई बात नहीं, उनके एटीट्यूड को नर्म कर सकता है। उसके बाद आप सजेशन दे सकते हैं कि आप कैसे उनको और फ़ायदा पहुँचा सकते हैं, या फिर आप ये जता सकते हैं कि आप थोड़े से कंफ्यूज हो रहे हैं कि वो इतने खिलाफ क्यों हैं। कभी कभार बायर कहते हैं कि वो अपने मौजूदा सप्लायर से खुश हैं। ऐसे में आप कह सकते हैं कि ठीक है, लेकिन आप उनकी जैसी कंपनियों को लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन देते हैं और क्या वो भी ये इन्फॉर्मेशन पाना चाहेंगे? मकसद बस इतना है कि वो किसी बहाने आपकी बात सुनने को तैयार हो जाएँ। कभी कभार बायर आपको टालने के लिए कह देता है कि आप उनको अपना लिटरेचर भेज दें, तो इसके लिए भी तैयार रहिए और उनसे इस बहाने बात कीजिए कि आप जानना चाहते हैं कि कैसी इन्फॉर्मेशन उनके काम की होगी। कभी तो बायर डायरेक्टली पूछ लेते हैं कि आपसे बिजनेस ही क्यों करें, तो तुरंत वजह मत बताने लग जाइएगा। उसकी बजाय उनसे आप सवाल कीजिए कि यही जानने के लिए आपने कॉल किया था कि आप किस तरह से उनकी मदद कर सकते हैं। कुछ बायर तो कहते हैं, जल्दी बताइए, फालतू टाइम मत बर्बाद कीजिए, तो इस ट्रैप में मत फंस जाइएगा। इन सब ट्रिक्स के लिए प्रिपेयर्ड रहिए। कभी आपको फ़ोन उठाते ही कहा जाएगा नॉट इंटरेस्टेड. आप पूछ सकते हैं कभी नहीं या केवल आज? कोई तुरंत फ़ोन काट दे तो आप कुछ दिन बाद कॉल कर सकते हैं। बातचीत की शुरुआत में कभी भी कॉस्ट की बात मत कीजिएगा। पूछने पर आप कह सकते हैं कि ये कोई फैक्टर्स पर डिपेंड करता है और उनकी स्पेसिफिक ज़रूरत समझे बगैर कुछ कहा नहीं जा सकता। अब ओपनिंग तो हो गई और आपका प्रोस्पेक्ट बात भी करने लगा, तो अब बात आती है क्वेश्चंस की। इन सवालों से हम क्या जानना चाहते हैं? बायर की नीड्स, समस्या और दिक्कतें। साथ ही हम बायर को भी ये एहसास दिलाना चाहते हैं कि उनकी ये सब समस्याएँ हैं जिनका सल्यूशन आप उन्हें दे सकते हैं। तो अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड जो बेनिफिट लिस्ट आपके पास है, आप उसी के बेस पर अपने सवाल तैयार करिएगा। इसके लिए आप कुछ सिचुएशन डिस्क्राइब कर सकते हैं जहां कोई ऐसी समस्या खड़ी होती है जिसे आपका प्रोडक्ट ठीक कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके यहाँ ये प्रॉब्लम होती है तो आप क्या करते हैं? जैसे कि तब क्या होता है जब आपके पास काम ज़्यादा हो और उसे करने के लिए स्टाफ कम।
यहाँ पर आप उनको ये सजेस्ट करना चाह रहे हैं कि आप उन्हें एक्स्ट्रा स्टाफ दे सकते हैं। ज़ाहिर सी बात है कि कोई भी कस्टमर आपको अपने ऑर्गेनाइजेशन की पूरी समस्या यूँ ही नहीं बताने लगेगा। तो आप मान के चलिए कि वो बस थोड़ा सा हिंट ही देगा। बायर से पूरी इंफॉर्मेशन निकलवा लेना आपका काम है। फिर अगर आपके साथ उसको ये एहसास दिला दे कि उस समस्या की वजह से कितना नुकसान हो रहा है तो आपका काम आसान हो जाएगा। इसके लिए आप पैसे का नुकसान, समय का नुकसान वगैरह गिनवा सकते हैं। जहाँ तक हो सके घिसे पिटे सवाल ना पूछिए। अपनी टोन हल्की फुल्की रखिए और उसमें एक पर्सनल टच देने की कोशिश करें, जैसे आप किसी दोस्त से बात कर रहे हो। पर जब आपको सेल करना है तो ये भी जानना ज़रूरी है कि डिसीज़न किसके हाथ में है। अब ये डायरेक्टली तो पूछ नहीं सकते कि थोड़ा सा घुमा के पूछना ज़रूर चाहिए। आप कह सकते हैं कि इसके लिए और किससे सलाह करना ठीक रहेगा। साथ ही ये पता करने की कोशिश कीजिए कि आपका प्रोस्पेक्ट या उनके स्टाफ को किस तरह की परेशानी आती है काम के दौरान। कभी भी भूल कर ये मत कहिएगा कि क्या आप जानते हैं कि हम चार तरह के प्रिंटर्स बेचते हैं। इससे बेहतर होगा कि आपको प्रिंटर्स में कौन सी फीचर्स चाहिए। एक चीज़ ध्यान रखिए, टालने का काम प्रोस्पेक्ट का है, आपका नहीं। आप मत कहिए कि अच्छा किसी और दिन बात करेंगे। एक तरीका अपने कॉल को स्मार्ट कॉल बनाने का ये भी हो सकता है कि आप अपनी कॉल रिकॉर्डिंग्स को सुनिए और अपनी गलतियाँ नोट कीजिए और उन्हें सुधारने की कोशिश कीजिए। कस्टमर्स तो कहेंगे कि हम अपने मौजूदा सप्लायर से खुश हैं, तो आप ये मत पूछने लग जाइएगा कि क्या पसंद है उनके बारे में। उसकी जगह आप ये पूछ सकते हैं कि क्या वो आपकी ऑफ़र के ज़रिए उससे भी बेहतर डील पसंद करेंगे। याद रखिएगा कि सेल में आपको कितना सक्सेस मिलेगा वो इस पर डिपेंड करता है कि आपके क्वेश्चन करने की स्किल कितनी बढ़िया है। साथ ही उन क्वेश्चन से जो इन्फॉर्मेशन मिलती है उसको आप कैसे यूज़ करते हैं, ये तय करेगा कि आप एक प्रोस्पेक्ट को बायर में कन्वर्ट कर पाते हैं या नहीं। इंटेलिजेंस गैदरिंग और क्वेश्चनिंग टेक्निक को समझ ली, पर क्या इतना काफ़ी होगा सक्सेस पाने के लिए? हमारे ख्याल में लिसनिंग स्किल्स भी उतनी ही ज़रूरी है। आप अगर अपनी ही हाँकते जाएँगे तो बायर को समझेंगे कैसे? तो ये कैसे करना है? आप दो से तीन सेकंड के लिए चुप हो जाइए, बस इतना ही करना है। सवाल करने से पहले और फिर जवाब के बाद भी। ऐसे में अगले को कुछ सोचने का या बोलने का मौका मिलता है, और जब आप बीच में कुछ नहीं बोलते हैं तो वो उसमें कुछ और ऐड करता है। आपको भी बायर की बात सुनकर उसके मुताबिक अगला सवाल पूछने का मौका मिलेगा।
इससे एक और फ़ायदा होता है कि आपको उनकी फ़ील्ड की टर्मिनोलॉजी भी पता चलेगी। जब आप उनके लिंगो या उनकी भाषा में बात करेंगे तो उसका गहरा असर पड़ेगा। अच्छा, जब हम किसी के सामने आमने सामने बात करते हैं तो हमारी आँखों और हाव भाव से हमारा फोकस दिखता है, पर कॉल पर तो ऐसा कुछ नहीं दिखता। इसलिए आप फ़ोन पर कुछ कुछ बोलते रहें, जैसे कि अच्छा, जी, बिल्कुल और वगैरह वगैरह। साथ ही जो आपका प्रोस्पेक्ट बता रहा है उसको एनालाइज भी करते चलिए कि वो किस ओर इशारा कर रहा है। अगर वो बोलते बोलते अचानक आवाज़ धीमे कर ले तो बहुत गौर से सुनिए, वो कुछ ऐसा शेयर करने जा रहा है जो वो अपने आसपास किसी को नहीं बताना चाहता। आप अपने बायर की बात सुन रहे हैं कि नहीं, वो पता चलता है कि आपके लिसनिंग टू लिसनिंग रेशो से आप कितना खुद बोलते हैं और कितना अपने वुड बी बायर की सुनते हैं। इसी को लिसनिंग टू टॉकिंग रेशो कहा जाता है। ये पाया गया है कि जो कॉलर्स कम बोलते हैं और बायर्स की ज़्यादा सुनते हैं, वो ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं। बहुत ज़्यादा बोलने का एक और नुकसान होता है। बायर अगर अनडिसाइडेड है तो चिढ़कर मना कर देता है। ज़्यादा बोलने में कभी कभार गलती से ही सही अगले को आप मना करने का ऑप्शन दे देते हैं। हमेशा अपनी तरफ़ से एक पॉजिटिव सजेशन दीजिए और उसके बाद चुप हो जाइए। बायर भी ये टेक्निक आपके साथ इस्तेमाल करके अपने लिए कुछ बेनिफिट निकलवा लेते हैं। इस एपिसोड में हमने बात की कि किस तरह से एक अनविलिंग बायर से बात करना है और आप कौन सी टेक्निक यूज़ कर सकते हैं अपने कॉल को स्मार्ट कॉल बनाने के लिए। अब जब आपने बायर को अपनी बातों में उलझा ही लिया है तो अब बारी है अपना ऑफ़र रखने की। अगले एपिसोड में हम बात करेंगे कि किस स्टेज पर आकर आप अपना ऑफ़र दें और किस तरह से दें। रिकमेंड कब और कैसे करें। अब आते हैं मेन मुद्दे पर। आपने सारी सही बातें कहकर बायर को अपनी ओर खींच लिया, पर यह अंदाज़ा लगाना बड़ा मुश्किल होता है कि अपना ऑफ़र रखने का सही समय हुआ या नहीं। ये हर सिचुएशन में अलग होता है और कोई भी ये ठीक से नहीं बता सकता। जब आपको लगे कि अब आपका प्रोस्पेक्ट आपकी बातें सुनने को तैयार है तो वही सही समय है। खैर, सिचुएशन जब भी सही हो, रिकमेंडेशन देने का एक तरीका होता है। अक्सर इसे पिचिंग भी कहा जाता है, लेकिन पिचिंग सही टेक्निक नहीं है, क्योंकि इसमें केवल सेलर अपनी बात कहता है। वो एक तरफा कम्युनिकेशन है। इसमें बायर की ज़रूरत या पसंद को नज़रअंदाज कर दिया जाता है, बल्कि इसे प्रेजेंटेशन कहना भी ठीक नहीं होगा। रिकमेंड करने से पहले हम कस्टमर से बात करते हैं, उसकी परेशानी समझते हैं और फिर उस मुताबिक उसको सजेस्ट करते हैं। यही अंतर है Cold Calling और Smart Calling में। तो सारे स्टेप्स कर लीजिए। इंफॉर्मेशन कलेक्शन, असिस्टेंट या स्क्रीनर्स को मनाकर एक्चुअल डिसीज़न मेकर तक भी पहुँच गए। फिर सही ओपनिंग और क्वेश्चनिंग भी कर ली। अब आया सेल्स रिकमेंडेशन का स्टेज। यहाँ पर जरा सी गड़बड़ी आपकी पूरी मेहनत पर पानी फेर सकती है।
तो चलिए अब एक एक करके हर स्टेप को समझते हैं। सबसे पहले आप क्वेश्चनिंग खत्म करते हुए उनसे कह सकते हैं कि अभी तक जो हमारी बातचीत हुई है, उसके बेसिस पर मुझे लगता है कि मेरे पास कुछ ऐसा ऑफर है जो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता है। उसके बाद जो आपकी बात हुई है, उसको ब्रीफ में रिकैप कीजिए, जिससे कोई कंफ्यूजन ना रह जाए। तीसरा पॉइंट, वो रिकमेंड कीजिए जिसका रिजल्ट उनके गोल को पूरा कर सकता है। जैसे कि आप कह सकते हैं कि अगर आप ये स्कीम लेते हैं तो आपकी समस्या इस तरह से सॉल्व होगी। साथ ही कंफर्म भी करते जाइए कि बायर को आपका सजेशन पसंद आ रहा है कि नहीं। जैसे आप पूछ सकते हैं कि क्या ये ठीक रहेगा आपके लिए, इसे ट्रायल क्लोज कहते हैं। इसके बाद आता है बायर से कमिटमेंट लेना या उनकी रजामंदी लेना। ये कुछ भी हो सकता है। एक मीटिंग फिक्स करना या सेल करना, यानी एक कदम आगे बढ़ना। ये तो मेन स्टेप्स थे। अब ये किया कैसे जाए, एक एग्जाम्पल लेते हैं। कभी किसी ऑनलाइन शॉपिंग साइट पर जाकर कुछ सेलेक्ट कीजिए तो तुरंत लिख के आ जाता है, people who bought this also bought. ये एक बहुत पावरफुल सेलिंग टूल है। जब कोई देखता है कि दूसरे ये कर रहे हैं तो उसका बहुत गहरा असर पड़ता है। ये आप भी अपने क्लोजिंग में यूज कर सकते हैं। जैसे कि आप कह सकते हैं कि आपसे पहले इस कंपनी ने हमारा प्रोडक्ट यूज करके ये फायदा पाया है। यहाँ पर जो आपने अपने सेटिस्फाइड कस्टमर से टेस्टिमोनियल्स लिए हैं, आप उनको यूज कर सकते हैं। बिजनेस में आपका सक्सेस अपनी मेहनत के अलावा इस पर भी डिपेंड करता है कि आप अपने राइवल से एक हाथ आगे रहे। इसलिए जब कोई स्मार्ट कॉलर बताता है कि किसी कंपनी ने आपका प्रोडक्ट यूज करके किसी तरह का फायदा पाया है, तो ये एक बहुत बड़ा मोटिवेटिंग फैक्टर होता है। ऐसे में आपका बायर भी इंटरेस्टेड हो सकता है। एक और टेक्निक जो आपका काम आसान कर सकती है वो है कि बायर को उसी की बात में फंसाना। ज्यादातर लोग चाहते हैं कि वो गलत साबित ना हो, इसलिए जब आप कुछ रिकमेंड करें तो तब तक आपकी जो भी बात बायर से हुई है उसी का हवाला देते हुए आप कह सकते हैं कि जैसा कि आपने अभी बताया था कि आपको ये समस्या हो रही है, उसको सॉल्व करने के लिए अगर आप हमारा ये ऑफर लेते हैं तो आपकी समस्या दूर हो जाएगी। आदमी अपनी बात से पीछे हटने में कतराता है और आपकी ऑफर को एक्सेप्ट करने के अलावा बायर के पास कोई रास्ता नहीं रह जाता। अच्छा, अच्छा ऑफर रखने का भी एक तरीका होता है। किसी चीज का प्राइस बताते हुए कभी भी अपने मुंह से ये मत कहिए कि ये महंगा है, वरना आपका ऑफर सुनने से पहले ही बायर नेगेटिव सोचने लगेगा। इससे बेहतर होगा कि आप कहें कि ये देखते हुए कि आपको इस प्रोडक्ट को यूज करने से इतने परसेंट का फायदा होने वाला है, इसका प्राइस काफी कम है।
याद रखिए, आप क्या कह रहे हैं उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप उस बात को किस तरह से कह रहे हैं या फिर उससे पहले क्या कह रहे हैं, क्योंकि सही एटीट्यूड बनाए रखना बहुत ज़रूरी है। अब रिकमेंड भी कर लिया, लेकिन आपका मेन गोल तो बायर से कमिटमेंट पाना है, तभी तो फाइनल सेल होगी। पहली स्मार्ट कॉल आपको अपने प्रोस्पेक्ट से केवल इतनी कमिटमेंट चाहिए होती है कि वे आपके प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड है और आगे भी आपसे इस बारे में बात करने को तैयार है। ये एक बिजनेस रिलेशनशिप की शुरुआत होनी चाहिए। अभी तक हमने टेक्निक की बात की है, लेकिन उससे ज्यादा अहमियत आपका एटीट्यूड रखता है। अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलकर पूछना शुरू कीजिएगा, आगे बढ़कर मांगना सीखिए, तभी आप prospecting में सक्सेसफुल हो पाएंगे। आप पूछेंगे तो आप कर ले जाएंगे, पर अगर आप हिचकेंगे तो बैठे रह जाएंगे। prospecting में ही नहीं, हर जगह थोड़ा और मांगने की आदत डालिए और आप देखेंगे कि आपको इससे क्या फायदा मिलता है। चलिए हम अपने गोल यानी कमिटमेंट पर वापस आते हैं। पहले तो ये समझते हैं कि किस कमिटमेंट की उम्मीद कर रहे हैं। पहले ही कॉल पर आपका बायर आपसे खरीदने के इंतजार में नहीं बैठा है और अगर आपका प्रोडक्ट ऐसा है जिसकी उसे अभी तक जरूरत महसूस नहीं हुई है तो वो खरीदने की सोच भी नहीं रहा है। ऐसे में अपने गोल्स रियलिस्टिक रखिए। पहला कॉल अगर सही दिशा में गया है तो हो सकता है कि आपका बायर आपसे मिलने को राजी हो जाए, या फिर इतना आश्वासन दें कि जरूरत पड़ने पर वो आपको कांटेक्ट करेगा। ऐसा रिस्पॉन्स मिलने पर आपको क्या करना चाहिए? कभी भी फॉलो अप कॉल के लिए तब तक हामी मत भरिए जब तक आपका प्रोस्पेक्ट कुछ करने का वादा नहीं करता है। कुछ करना मतलब कि आपका कैटलॉग स्टडी करना या डेमो वीडियो देखना, इसके बिना आपका फॉलो अप कॉल कोई रिजल्ट नहीं देगा। अगर आपका प्रोडक्ट ऐसा है या आपको गोल अपने कस्टमर से आमने सामने मिलना है तो ये मीटिंग फिक्स करने का फायदा तभी है अगर आपका बायर वाकई आपके प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड है। हाँ, जो मेन कमिटमेंट आपको चाहिए कि आपका बायर आपसे खरीदे, इसके लिए ज़रूरी है कि आप केवल ये ना बताते रह जाएं कि आपके पास क्या अवेलेबल है, बल्कि आप सजेस्ट करें कि कौन सा सही डील होगा। इसके साथ जो स्किल एक सेल्स पर्सन के लिए सबसे ज़रूरी है वो है लगन या परसिस्टेंस। बायर अगर थोड़ा अनडिसाइडेड है तो तुरंत हार मत मान जाइएगा। कभी कभार थोड़ा सा और बात करने पर बायर तैयार भी हो सकता है। आप एक बार फिर से एक स्पेसिफिक ऑफर देकर पूछ सकते हैं। पूरी कोशिश के बाद भी अगर बायर कह देता है कि अभी वो बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है, ऐसे में आप उनसे ये वादा ले सकते हैं कि आगे चलकर जब उन्हें ज़रूरत पड़ेगी तो वो आप ही से लेंगे। कह देना तो बड़ा आसान है, पर बायर से वादा लेना बड़ी टेढ़ी खीर है। इसलिए कुछ शब्द अवॉइड कीजिएगा, जैसे कि खरीदना या बेचना। उसकी जगह आप कह सकते हैं कि क्या आप ये सिस्टम अपने यहाँ इंस्टॉल कराना पसंद करेंगे, या फिर आप कह सकते हैं कि आप ये वाला मॉडल ट्राई करके देखिए। एक टेंडेंसी होती है हम सब में कि हम जल्दी कुछ बदलने को तैयार नहीं होते। अक्सर बायर अनडिसाइडेड होता है, ना लेने की कोई वजह नहीं है, पर एक्शन लेने में डरते हैं। ऐसे में आप उनको कन्विंस करने के लिए उनसे खुलकर बात कीजिए। आप पूछ सकते हैं कि अगर आप लेते हैं तो इससे कौन सा नुकसान होगा। जब उसे कोई नुकसान नहीं नजर आएगा तो हो सकता है कि वो आपकी ऑफर को कंसिडर करने को तैयार हो जाए। हमेशा बड़ा सोचिए, आपका जो टारगेट चाहिए उससे ज्यादा की बात कीजिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने बायर से कहा है कि इसमें एक लाख इन्वेस्ट करना होगा और बाद में आप ये अमाउंट कम कर दे, इसे थ्योरी ऑफ कंट्रास्ट कहते हैं। इसका दूसरा पहलू होता है कि जब भी कोई खरीदता है तो हमेशा जितना पैसा देना है उससे कम ऑफर करता है। इससे ये होता है कि बायर को लगता है कि उसे नेगोशिएट करके एक्स्ट्रा फायदा पा लिया। आप भी डिस्काउंट ऑफर करके बायर को कन्विंस कर सकते हैं। एक भूल जो कॉलर्स अक्सर करते हैं वो है अपने प्रोस्पेक्ट से परमिशन मांगना। अगर आप कहेंगे कि क्या आपके पास समय है तो जवाब मिलेगा नहीं। पर अगर आप ये कहते हैं कि क्या एक हफ्ते बाद फिर से कॉल करने पर वो समय निकालेंगे, इससे आप बायर से एक वायदा या कमिटमेंट पाते हैं। अब आपके पास एक हफ्ते बाद का वायदा है जिसे आप उन्हें याद दिला सकते हैं। अगर आप अपने बायर से कमिटमेंट चाहते हैं तो अपने प्रोडक्ट्स के बारे में बताकर रुकिए मत। आपको उन्हें एक्शन या डिसीजन लेने के लिए पुश करना है। अपने पूरे बिल्डअप के बाद आपको सीधे तौर पर बायर से कमिटमेंट मांगना होगा। अभी तक हम बात कर रहे थे कि अपने बायर को किस तरह से अपना प्रोडक्ट रिकमेंड कीजिए, लेकिन केवल इन सबको सुनकर छोड़ मत दीजिएगा, बल्कि इन्हें प्रैक्टिस कीजिए ताकि आप बेहिचक बोल सकें। ये ज़रूरी तो नहीं है कि एक ही कॉल पर आपका टारगेट कस्टमर आपसे तुरंत परचेज कर ले। कई दफ़ा आपको फॉलो अप कॉल भी करना पड़ता है, तो इसी के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे अगले एपिसोड में। हम बात कर रहे हैं Art Sobczak की smart calling, eliminate the fear, failing and rejection from cold calling पर। फॉलो अप कॉल की तैयारी। कभी-कभी आपको समझ में आ जाता है कि इस बंदे को अब कॉल करने का कोई फायदा नहीं है। ये आप जितना जल्दी पहचान ले उतना अच्छा है, ताकि आप अपना समय उनको दे सके जिनसे कुछ उम्मीद है। लेकिन आप ये कैसे डिसाइड करेंगे कि कैसे फॉलो अप करना है और किसे नहीं? टेलीकॉलिंग करने वाले जानते हैं कि किसी-किसी कॉल्स में आपको लगता है कि कॉल बहुत बढ़िया गई, लेकिन जब आप फॉलो अप कॉल करते हैं तो आपका बायर आपको पूरी तरह भूल चुका होता है। या फिर किसी को दूसरी बार कॉल करने से पहले आप ये सोच रहे होते हैं कि ऐसा क्या कहा जाए कि प्रोस्पेक्ट कुछ इंटरेस्ट दिखाए। अगर आपने ऐसी सिचुएशन का सामना किया है तो ज़रूर आपकी पिछली कॉल में कुछ गड़बड़ी हुई है। इसकी एक कॉमन वजह यह है कि पिछली कॉल में कुछ साफ नहीं किया गया कि क्या डिस्कस हुआ है और अगले कॉल का क्या मकसद है।
अक्सर बायर भी रिप्रेजेंटेटिव को टहलाते रहते हैं, ये समझने के लिए कि सीरियस प्रोस्पेक्ट कौन है और कौन केवल टाल रहा है। इन तीन सवालों का जवाब ढूँढने की कोशिश कीजिए। पहला, फॉलो अप कॉल क्यों ज़रूरी है? दूसरा, अभी से लेकर अगली कॉल तक क्या करने की ज़रूरत है? तीसरा, अभी से लेकर अगली कॉल तक प्रोस्पेक्ट क्या करेगा? आप ये मानकर चलिए कि भले ही कोई प्रोस्पेक्ट इंटरेस्टेड हो, वो अगले कॉल तक आपके बारे में सोचने भी नहीं वाला है, जब तक उसके पास कोई खास वजह ना हो। तो देखते हैं इन तीन सवालों का जवाब क्या होगा। पहला था कि फॉलो अप कॉल क्यों करें। फॉलो अप कॉल तभी होनी चाहिए जब आप ये साफ कर चुके हों कि कस्टमर इंटरेस्टेड है, साथ ही उसके पास खरीदने के लिए अथॉरिटी और फंड्स दोनों है। फिर ये भी एकदम क्लियर होना चाहिए कि कॉल करने से पहले क्या एक्शन लेना है, जैसे कि आपको कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन देना है या आपके प्रोस्पेक्ट को मैनेजमेंट से परमिशन लेना है। आपको ये भी अंदाजा करना होगा कि अगला आपको फालतू में लटका तो नहीं रहा है। दूसरा पॉइंट था कि अगले कॉल से पहले आपको क्या करना है। हो सकता है कि आपको फाइनल प्राइस कोट करना हो। आपके बायर को पता होना चाहिए कि आप क्या करने वाले हैं और साथ ही ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपने हिस्से का काम करके ही कॉल करें। तीसरा था कि भावी खरीदार को क्या करना है। प्रोस्पेक्ट के लिए कोई काम तय करना जरूरी है ताकि उसका इंटरेस्ट बना रहे। उनको आप कह सकते हैं कि वे आपका ऑफर अपनी ऑफिस मीटिंग में डिस्कस करें। यहाँ पर एक बात फिर से याद करते चलिए कि आपकी पहली कॉल किस तरह एंड हुई है, उसी पर आपके फॉलो अप कॉल का सक्सेस डिपेंड करता है। आइए अब बात करते हैं कि पहली प्रोस्पेक्ट कॉल किस तरह खत्म करनी चाहिए। पहला, उन्हें याद दिलाएँ कि उनकी समस्या या इंटरेस्ट क्या है। फिर उनसे एक कमिटमेंट लीजिए। ये कुछ भी हो सकता है, जैसे आपका मटेरियल पढ़ना या कमिटी के आगे आपका प्रपोजल रखना। ये एक अहम स्टेप है। उसके बाद आप ये भी बताइए कि आप अपनी तरफ से क्या करेंगे। इसी के साथ आप अपने अगले कॉल का समय सेट कीजिए। आप कुछ इस तरह से कह सकते हैं कि आप एक हफ्ते तक मेरा प्रपोजल स्टडी कर लीजिए, उसके बाद फिर आगे की बात करेंगे। उसके इसी कॉल में सेट कर लीजिए कि अगली कॉल में क्या बात करनी है। अब सवाल ये उठता है कि फॉलो अप कॉल का क्या टाइम सेट किया जाए। आमतौर पर जब हम किसी से मीटिंग सेट करते हैं तो एक फिक्स्ड टाइम रखते हैं। उसी तरह फोन करने के लिए भी एक फिक्स्ड टाइम रखिए जिससे अगले को आपकी कद्र हो। ये एक प्रोफेशनल इंप्रेशन देता है। अच्छा, जिस तरह फर्स्ट कॉल की तैयारी की जाती है उसी तरह से फॉलो अप कॉल की भी पूरी तैयारी करनी चाहिए। इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने फर्स्ट कॉल पर नोट्स बनाएँ।
इसके लिए आप एक्शन मॉडल इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका फुल फॉर्म है authority, commitment, timing, interest, overview और नोट्स। अथॉरिटी यानी डिसीजन कौन लेता है, कमिटमेंट मतलब बायर ने क्या वायदा किया है, टाइमिंग यानी वो कब फिर से बात करेंगे, इंटरेस्ट का मतलब हुआ बायर किस चीज में इंटरेस्टेड है, ओवरव्यू में कॉल के आखिर में बातचीत का समरी होता है, नोट्स में आप लिखेंगे अगली कॉल में क्या बात करनी है, क्या ऑब्जेक्टिव पूरा करना है और ओपनिंग स्टेटमेंट क्या हो सकता है। अच्छा, आपने पूरा जोर लगा लिया, लेकिन बायर ने साफ मना कर दिया कि उसको आपके प्रोडक्ट नहीं चाहिए। ऐसे में ओके कहकर फोन मत रखिएगा। आप एक आखिरी सवाल पूछ सकते हैं कि क्या आगे उन्हें जरूरत पड़ सकती है, क्या पता इससे ही कुछ बात बन जाए। हमने अभी थोड़े पहले एटीट्यूड की बात की थी, उसके साथ उतना ही जरूरी ये भी है कि आप फोन पर स्मार्टली बात करें। आप किस तरह बात करते हैं इससे ही आपका इम्प्रेशन बनता है। पर आपको ये कैसे पता चलेगा कि फोन पर आपका बोलने का ढंग कैसा लगता है? इसके लिए अपनी कॉल को रिकॉर्ड कीजिए और उसको ध्यान से सुनिए। सुनने पर आपको कई चीजें पता चलेंगी, जैसे कि आप ज्यादा तेज बोलते हैं या रुक रुक कर, आप कोई एक ही बात बार बार रिपीट तो नहीं करते। अपनी रिकॉर्डिंग सुनने से एक और फायदा मिलता है कि जिस बात पर आपने ध्यान नहीं दिया है या आपको याद नहीं है वो भी कंफर्म हो जाती है। आप चाहें तो इसे आप कस्टमर को फॉलो अप करने से पहले फिर से सुन सकते हैं। कुल मिलाकर ये अपनी परफॉर्मेंस बेहतर करने का एक बढ़िया तरीका है। यहाँ तक हमने आपके साथ Smart Calling की काफी प्रैक्टिकल टिप्स शेयर की हैं, लेकिन इन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपका मोटिवेशन लेवल। इसी के बारे में हम बात करेंगे अपने अगले एपिसोड में। क्या जरूरी है, टेक्निक या मोटिवेशन? सभी टेक्निक्स तभी काम करेंगी जब आपकी सोच सही होगी। सक्सेसफुल वही होता है जिसमें इच्छा है आगे बढ़ने की, जिसे अपने ऊपर विश्वास है और जिसका एटीट्यूड पॉजिटिव हो। Smart Calling वही कर सकता है जिसका माइंडसेट जीतने का है। टेलीकॉलिंग में आपको काफी नेगेटिविटी का सामना करना पड़ता है। आपको कोई और मोटिवेट नहीं कर सकता, केवल आप खुद को मोटिवेट कर सकते हैं। एक्शन लेने से पहले आपको खुद का एहसास होना जरूरी है। अगर आप एक सक्सेसफुल स्मार्ट कॉलर बनना चाहते हैं तो ये जरूरी है कि आप कॉल करना एक फिक्स्ड रिचुअल बना लें, नहीं तो कॉल ना करने के दर्जनों बहाने निकल आते हैं। इसलिए भले मन करे या ना करे, कॉलिंग करना ही है। ट्रेनिंग भी तभी काम आएगी जब आप एक्शन लेंगे। एक स्मार्ट कॉलर बनने के लिए अपने आसपास देखिए और उन लोगों की ट्रेट्स को अपनाने की कोशिश कीजिए जिनके जैसा आप बनना चाहते हैं। रिजेक्शन टेलीकॉलिंग का एक हिस्सा है।
इसका सामना करना सीखिए। ये सबके साथ होता है। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप उसे क्या नाम देते हैं। आप उसे rejection कह सकते हैं या फिर ये कह सकते हैं कि अच्छा हुआ, शुरू में ही पता चल गया कि वो इंटरेस्टेड नहीं है और आपका ज़्यादा समय बर्बाद नहीं हुआ। कभी कभी ऐसे भी दिन आएँगे जब आप अपनी लिस्ट में किसी खास बायर को कॉल करने से कतराएँगे। ये जान लीजिए कि ये सब करते हैं। जब आप डरते हुए या बेमन से कॉल करेंगे तो ये तय है कि वो कॉल सक्सेसफुल नहीं होने वाली है। कोई अगर ना कर देता है तो उसे दिल पर मत लीजिए। उसने आपको नहीं, केवल आपके प्रोडक्ट को ना कहा है। कभी भी इस बात पर फोकस मत कीजिए कि कितनी कॉल्स फेल हो गए, बल्कि इस पर ध्यान दीजिए कि कितने सक्सेसफुल हुए। कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है कि कुछ लोग लगातार अच्छे रिजल्ट्स पाते हैं? वो इसलिए कि वो मान कर चलते हैं कि वो सक्सेसफुल होंगे ही। उनमें खुद पर कॉन्फिडेंस होता है और वो सीधे बड़े prospects को कॉल करते हैं, जहाँ से उन्हें बड़े ऑर्डर्स मिल सकते हैं। इसी से एक और बात जुड़ी है, जिसे खुद पर कॉन्फिडेंस है, वो सीधा सीनियर मैनेजर से बात करता है, ना कि लो लेवल पर। एक और खासियत होती है सक्सेसफुल स्मार्ट कॉलर्स की। वो छोटे मोटे ऑब्जेक्टिव्स नहीं रखते, वो अपना गोल सेट करके उसको पाने का पूरा जतन करते हैं। स्किल्स ज़रूरी हैं, पर उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है खुद पर भरोसा और बड़ी सोच। लूजर्स कुछ ज़्यादा उम्मीद नहीं करते और फिर कुछ ज़्यादा पाते भी नहीं हैं। आप ये कह सकते हैं कि आप ये नहीं कर सकते जब तक आप उसे ट्राई करके नहीं देखते। जब आप इस सोच के साथ चलेंगे कि क्यों नहीं, तो आप ज़रूर अपना गोल पाएँगे। चलिए एक फाइनल टिप, बच्चे बन जाइए। चौंक गए ना? पर सच में हम लोग बच्चों से बहुत कुछ सीख सकते हैं। बच्चों को ना से कोई फर्क नहीं पड़ता, उनको दूसरे की पोजीशन या पोस्ट से कोई मतलब नहीं होता। वो किसी से भी कुछ भी बोल सकते हैं। वो रिस्क लेने से डरते नहीं हैं। उनकी इमेजिनेशन की कोई लिमिट नहीं होती और वो सोचने और करने का दम रखते हैं, जो एडल्ट्स कहने में कतरा जाते हैं। कभी किसी बच्चे से पूछा है कि वो क्या बनना चाहता है? वो हमेशा कुछ बड़ा या फेमस ही बताएगा। हम लोग बड़े हो जाते हैं तो इतने समझदार और सीरियस हो जाते हैं कि हंसना भूल जाते हैं। बच्चों को देखिए कितना एंजॉय करते हैं वो। उनमें कुछ भी करने का एक अलग ही जोश होता है। और फिर उनके सवाल, बच्चे बहुत क्यूरियस होते हैं, उन्हें सब जानना होता है। सेल्स में भी ऐसी क्यूरियोसिटी चाहिए, इसलिए बच्चे बन जाइए। चलते चलते कुछ और बातें कर लेते हैं। कभी कभी अगर बायर्स ढूँढने में दिक्कत हो या फिर डिसीजन मेकर का नाम जानना हो तो कंपनी की वेबसाइट पर कॉन्टैक्ट अस में क्वेरी डालकर देखिए। किसी स्टार्टअप में ज्यादातर एम्प्लॉयज बड़ी कंपनी से आते हैं, उनसे उनके पिछले एम्प्लॉयर्स की इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। आप अपने प्रोस्पेक्ट से ही उसकी कंपनी के डिसीजन मेकर के बारे में पूछ सकते हैं। आप अपने स्कूल के एल्यूमिनाई से कांटेक्ट कर सकते हैं, उसमें भी कई लोग आपके काम के निकल आएँगे। एक बड़ी कॉमन गलती कि किसी ने अगर तुरंत फोन नहीं उठाया तो हम काट देते हैं। थोड़ी देर बेल बजने दीजिए, जल्दबाजी से कुछ हासिल नहीं होता है। हाँ, जब आप अपने प्रोस्पेक्ट से बात कर रहे हो तो इस बात का ध्यान रखिए कि बीच में कोई इंटरप्शन ना हो। प्रोस्पेक्ट कॉलिंग वैसे ही काफ़ी मुश्किल है, उसमें और मुश्किलें मत खड़ी कीजिए। बात पर ध्यान दीजिए, नोट कीजिए कि अगला जो कह रहा है उसका किस ओर इशारा है। प्रोस्पेक्ट कॉलिंग में सक्सेस का एक ही तरीका है और वो है पी ए पी, परसिस्टेंस, एटीट्यूड और प्रोसेस। हिम्मत मत हारिए, सही सोच रखिए और सही मेथड इस्तेमाल कीजिए। आशा करते हैं कि हमारी ये चर्चा से आपको कुछ तो ज़रूर सीखने को मिला होगा। हाँ, जाते जाते हम ये ज़रूर कहेंगे कि अगर आप इस चर्चा से लाभ उठाना चाहते हैं तो केवल सुनकर भूल मत जाइएगा। इसमें दी गई टिप्स को एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा और कमेंट्स में हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस।